So beta, today we're going to be talking about a new concept called TCS, tax collected at source. अभी तक हमने जो बातें करी वो बात करी tax डिडक्टेड एट सोर्स। अब हम बात करने जा रहे हैं tax कलेक्टेड एट सोर्स। दोनों का लॉजिक बिल्कुल सेम है। Both of them are what we call recovery mechanisms. Income tax department अपना tax रिकवर करने के चक्कर में ये दो कॉन्सेप्ट्स लेकर आया। डिडक्शन में क्या होता है, लॉजिक बड़ा सिंपल है कि एक बंदा बहुत सारे लोगों को पेमेंट कर रहा है, उनको काम दे रहा है, तो उनको पैसा देते समय tax काट के जमा कराए। सो इनकम tax में we had a concept of a payer and a concept of a payee under the chapter of TDS. और हमने बोला पेयर जब पेई को पेमेंट कर रहा है उसमें से tax काटेगा और ये tax जमा कराएगा गवर्नमेंट के पास, और जो बाकी बचा है वो दे देगा पेई को। पेई अपनी रिटर्न ऑफ इनकम भरेगा, उस समय टोटल इनकम कैलकुलेट करेगा और इस tax का क्रेडिट लेके बैलेंस जमा करा देगा। Then we also said payer जो होगा will deduct at the time of payment और at the time of credit whichever is earlier, deposit by the seventh of the following month, और अगर के महीने का है by thirtieth of April. We also said अगर पेयर इंडिविजुअल और एचयूएफ है तो उसको टीडीएस केवल तब काटना होता है जब टर्नओवर स्पेसिफाइड लिमिट से ज्यादा होती है। And of course we are talking about certain sections जहां हमेशा काटना होता है, वो सारी बातें हमने कर ली। Now TCS में क्या कहता है, कहता है एक बंदा कुछ बेच रहा है बायर को, अच्छा है वही बात है, ये पेयर और है ये पेई, पर इस बार पेयर नहीं पेई को पकड़ रहा है। ये बेसिकली क्या कह रहा है कि कुछ लोग बहुत लोगों को चीजें बेचते हैं, सेल करते हैं। अब जब सेल कर रहे हैं तो पैसा आ रहा है, अब पैसा आ रहा है, हमने बोला पेयर के ऊपर उसने टीडीएस काटने को नहीं बोला, अब वो कहता है सेलर को कि अपना पैसा ले, साथ tax और ले ले, प्लस यहां tax काट के फिर जमा करा रहा था, यहां सेलर को बोला गया कि तू अपना पैसा ले, साथ हमारा tax ले और tax हमें जमा करा दे। चलो जैसा भी बन गया ये लो जमा करा दे। अब होगा क्या, बायर ने अगर 10 लाख रुपए दिए गुड्स के और सपोज करो एक परसेंट, एक परसेंट दस हजार रुपया TCS दिया, तो ये tax किसकी जेब से गया है, बायर की जेब से। अब जब बायर अपनी रिटर्न भरेगा उस समय अपनी टोटल इनकम निकालेगा, उसमें से ये वाला tax का क्रेडिट ले लेगा और बाकी जमा करा देगा। ये हो गया कॉन्सेप्ट ऑफ TCS. अब TCS कौन काटेगा, नहीं नहीं काटना तो है नहीं, कौन कलेक्ट करेगा? अगर वही वाली बात आ जाती है, अगर इंडिविजुअल और एचयूएफ सेल कर रहे हैं तो उनको TCS कलेक्ट केवल तब करना है जब उनकी turnover is more than the specified limits in the immediately preceding year. But of course जैसे टीडीएस में एक्सेप्शंस थी वैसे TCS में भी होंगी। दूसरी बात, इसने कलेक्ट जो करना है अब यहां पर जब डिडक्ट कर रहे हो तो at the time of payment और क्रेडिट है, यहां पर at the time of receipt और डेबिट हो जाएगा, विच एवर इज अर्लियर। वही जमा सेवेंथ ऑफ द नेक्स्ट मंथ और वही मार्च के महीने का 30 अप्रैल तक। तो this is the difference between TCS and TDS. कुछ पेयर से टीडीएस कटवा रहा है, कुछ सेलर से, पेई से tax कलेक्ट करवा रहा है। बेसिकली आइडिया वो है, large payers making large number of payments to deduct tax of so many people and give it to us, and so many people who are selling to so many people, large sellers who are selling to so many people, उनसे tax कलेक्ट करके हमें दे दे। अच्छा, हमने कहा था सारी पेमेंट्स पे टीडीएस नहीं काटना होता, फिर हमने बहुत मेहनत करके याद करी कौन सी पेमेंट्स पे टीडीएस कटेगा, कौन सी पे नहीं कटेगा। TCS में भी सारी सेल पे नहीं है, कुछ पे है, तो क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। चलो उसको करें। अगर हम चलें, मैं आपके दिमाग में, अच्छा ये बड़ा छोटा सा देखो है ना, सिर्फ पांच ही है। अब इसमें क्या करना है, सबसे पहले मैं इस लेक्चर में, इस वीडियो में आपके दिमाग में ये पांच सब सेक्शंस ऑफ सेक्शन 206C, अब टीडीएस में 192, 193, 194 बहुत सारे थे, यहां 206C है, उसका सब सेक्शन 1 है, 1C है, 1F है, 1G और 1H है, और ये फाइनेंस एक्ट 20 ने ऐड करेगा। अब क्या कहता है, कहता है कुछ लोग जो दारू बेचते हैं, alcoholic liquor for human consumption, क्या बेच रहे हैं बेटा, दारू बेच रहे हैं, alcoholic liquor for human consumption, इनको सेल के समय tax कलेक्ट करना है। एक तो ये हो गया। दूसरा, तेंदु लीव्स, बीड़ी के पत्ते जो बेच रहा है, तेंदु लीव्स आर बीड़ी के पत्ते जिसपे बीड़ी रोल होती है, तो तेंदु लीव्स जो बेच रहा है उसको भी tax कलेक्ट करना है। फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो बेच रहा है, स्क्रैप जो बेच रहा है, रद्दी जो बेच रहा है, टिम्बर जो बेच रहा है, लक्कड़ बेच रहा है, मिनरल्स बेच रहा है। रेट्स ऑफ TCS मैंने बताए हैं, पर अभी याद कर लेते हैं। दारू पे एक परसेंट है, स्क्रैप पे एक परसेंट है, तो दारू पी के वैसे ही बंदा स्क्रैप हो जाता है, कंडम हो जाता है, तो दारू पे एक परसेंट है और स्क्रैप पे एक परसेंट है और मिनरल्स पे एक परसेंट है। सो दारू, स्क्रैप और मिनरल्स पे एक परसेंट है। पांच परसेंट है तेंदुली से, बीड़ी पे पांच परसेंट, दारू पे एक, बीड़ी पे पांच, और फॉरेस्ट प्रोड्यूस और टिम्बर पे ढाई ढाई परसेंट है। चलो ये तो हो गया हमारा रेट्स याद हो गए, दारू, स्क्रैप, मिनरल्स एक परसेंट, तेंदू लीव्स पांच परसेंट और ये जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस है, लक्कड़ है, वो ढाई परसेंट। अब ये जो बेच रहा है बंदा, ये कौन है? फिर वही बात होगी, इंडिविजुअल और एचयू वाली बात होगी। अभी डिटेल में एक एक क्लॉज करेंगे, अभी मैं सिर्फ ओवरव्यू बता रहा हूं भी इनमें पांचों में फर्क क्या है।
फिर यहां लिखा है to be used otherwise than in manufacture और प्रोसेसिंग और generation of power, to be used otherwise than in manufacture. अब जैसे मैं एज अ सेलर, मैं एज अ सेलर लक्कड़ बेचता हूं टू अ बायर और वो फर्नीचर बना रहा है, यानी वो लक्कड़ मेरे से खरीद रहा है फर्नीचर बनाने के लिए, यानी he is going to be manufacturing furniture, so he is buying timber, timber होती है लक्कड़, फॉर मैन्युफैक्चरिंग फर्नीचर। अब TCS कलेक्ट नहीं होगा। TCS कब कलेक्ट हो रहा है? When it is to be used otherwise than in manufacture और प्रोसेसिंग और generation of power, which means अगर ये बंदा ट्रेडर होता, फर्नीचर नहीं, आगे लक्कड़ बेच रहा है, तो इसके ऊपर TCS कलेक्ट होके ये गवर्नमेंट के पास पे करेंगे। तो ये बात दो, दो तीन बातें दिमाग में डालते जाओ, फिर हम आगे चलते जाएंगे। दूसरा बेटा 206C1C, अब ये कहता है कि जो लोग माइन या क्वेरी का ठेका देते हैं, टोल प्लाजा का ठेका देते हैं, पार्किंग लॉट का ठेका देते हैं। अब समझो इस बात को, जैसे आप कहीं पर भी किसी भी इस देश में कहीं पर भी होंगे, आपको पता है आजकल शॉपिंग मॉल्स के सामने जो पार्किंग एरिया होता है वहां जाके के लिए टिकट लगती है। मुंबई दिल्ली में बहुत महंगी है, चंडीगढ़ में अभी भी दस रुपए है ना। <laughs> You right. So if I go into a parking lot, मुझे दस रुपए देने, मैं ये दस रुपए किसको दे रहा हूं? तो होता क्या है, Chandigarh local authority, Chandigarh municipal corporation ने ठेका दिया हुआ है, लेट से ये एक्स लिमिटेड है, जिन्होंने बोला कि एक साल का हमें कॉन्ट्रैक्ट दे दो, which means the local authority is giving a right to X Limited to manage that parking area, और उसके लिए X Limited will pay some money to local authority. Leasing of rights for parking lot. अब सपोज दो करोड़ रुपया दिया, अब इस दो करोड़ पे इनको tax कलेक्ट करके इनकम tax डिपार्टमेंट को देना। समझ रहे हो मेरी बात? फिर ये आगे पार्किंग लॉट से अपना फीस कलेक्ट कर करके अपना ये दो करोड़ रिकवर करेंगे और इसके ऊपर प्रॉफिट बनाने की कोशिश करेंगे। तो ऐसे चलता है। उसी तरीके से, उसी तरीके से टोल प्लाजा, आपको पता है सड़क बनती है, टोल प्लाजा लगाने का राइट गवर्नमेंट दे देती है। तो एनएचएआई है या किसी ने सड़क बनाई है, वो गवर्नमेंट को पैसा देंगे और वहां पर आठ नौ साल के लिए अपना पैसा रिकवर करने के लिए टोल लगाने का राइट ले लेते हैं। तो गवर्नमेंट ने जो टोल प्लाजा देने का राइट दिया उस पर गवर्नमेंट TCS कलेक्ट करेगी। तो तुम बोलोगे सर गवर्नमेंट ही कलेक्ट कर रही है। हाँ, हर चीज गवर्नमेंट होती है, पर डिपार्टमेंट तो अलग अलग है ना। तो गवर्नमेंट का जो डिपार्टमेंट वो राइट दे रहा है वो कलेक्ट करके इनकम tax डिपार्टमेंट में जमा करा देगा। ठीक बात होगी ना। माइनिंग और क्वेरिंग, अब माइनिंग और क्वेरिंग के जो राइट्स हैं, अब ए लिमिटेड के पास कोयले की खान है, कोल माइंस है।
अब वाइल एक्स लिमिटेड, ये ए लिमिटेड है या मिस्टर ए कर लेते हैं, चलो। अब एक्स लिमिटेड ने ये कोयले की राइट्स लेना चाह रहे हैं, they want to take these rights, भी हम इसके अंदर से कोयला एक्सट्रैक्ट करेंगे। तो इसने इनसे एक करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, अभी आप तीन साल के लिए आप ये राइट्स ले सकते हैं, एक करोड़ रुपए लिया। He has given the rights for mining. अब इसके ऊपर TCS कलेक्ट हो सकता है। क्वेरी इज पत्थर की खाने, mining is for minerals, quarry is for stones. Basically it is a right to extract things from that कोयले की खान या पत्थर की जो भी आपका एरिया है। नाउ आप दिमाग में इस समय मोटा मोटा सेक्शन डालें और क्या बोल रहा है वो सेक्शन डालते जाएं। So we have a section 206C 1C which talks about rights for mining and quarry, a right for toll plaza and parking lot, और इस पे दो परसेंट TCS कलेक्ट होगा। पड़ गई दिमाग में बात? तो नेक्स्ट is 206C 1F। ये क्या है? सी द गवर्नमेंट सीज कि सड़कों पे ऑडी, बीएमडब्ल्यू, मर्सिडीज बहुत सारी घूम रही है, पर रिटर्नों में तो इतना पैसा दिख नहीं ला, दिख नहीं रहा लोगों के रिटर्नों में। इनफैक्ट आई थिंक चिदम्बरम जी ने ये कहा था कि मेरे को जितनी सेल दिख रही है चालीस लाख से ऊपर की गाड़ियों की, उतनी इनकम tax की रिटर्न्स नहीं दिख रही है। तो उन्होंने एक काम करा, उन्होंने कहा जो बंदा गाड़ी बेच रहा है, the seller of motor vehicle, if the motor vehicle is more than ten lakhs, तो एक परसेंट tax कलेक्ट कर लो। यानी आज अगर मैं गाड़ी खरीदने जाता हूं, फॉर्च्यूनर, तुम्हें पता मेरी फेवरेट है, तो फॉर्च्यूनर जब मैं खरीदने जाता हूं तो मैंने अगर टोयोटा मोटर्स को जो भी उनका फ्रेंचाइज है, जो भी उनका एजेंट है, जो भी उनका सेलिंग का उन्होंने अपॉइंट करा हुआ है, उसको जब मैं पैसे दूंगा गाड़ी के, वो एक परसेंट साथ TCS लेंगे। तो मैं कहता हूं चलो एक परसेंट क्या है, और साथ पैन नंबर भी जा रहा है, याद रखो। और वो जो गाड़ी तुम्हें बेच रहा है वो सारी रिपोर्ट इनकम tax वालों को दे रहा है। मैंने बताया था there is a section called 285 BA, statement of financial transactions, जा रही है पीछे बैक एंड पे, और सारा डेटा कहां जाता, बंगलुरु में। अब तुम रिटर्न भरो कि मैंने तो कमाया ही दस लाख रुपया, और वहां से इंफॉर्मेशन आ रही है भाई ने पैंतीस लाख की गाड़ी खरीदी है, तो ऑब्वियसली इनकम tax वाले नोटिस भेजेंगे। So this is how he is trying to collect data as well. So 206C 1F. Then दो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शंस जो फाइनेंस एक्ट 20 ने इंट्रोड्यूस करे हैं, 206C 1G। अब ये क्या कहता है? अब कई लोग हैं इंडिया के बाहर पैसा रिमिट करते हैं, जैसे आपका बच्चा बाहर पढ़ने गया, आपने उसकी फीस रिमिट करी, आप बाहर घूमने जा रहे हैं, अगर आप बाहर घूमने जा रहे हैं तो आप क्या खरीद रहे हैं? पैकेज खरीद रहे हैं। किससे खरीद रहे हैं? ट्रैवल एजेंट से खरीद रहे हैं। या आपने पैसा बाहर अपनी मम्मी को भेजना जो बाहर रहती है, या बहन बाहर रह रही है, आपका कोई लोन आपने बाहर लिया हुआ जो आप रीपे कर रहे हो, कोई इंस्टॉलमेंट जा रही है। So two people involve here, one is a person who is an authorised dealer जो पैसा इंडिया के बाहर रेमिट करता है under something called LRS scheme of the RBI, जिसके अंदर ढाई लाख डॉलर तक आप इंडिया के बाहर रेमिट कर सकते हैं। लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम आरबीआई की है जो अलाउ करता है, ये नहीं कि आप कभी भी उठ के बैंक के पास जाएं और बोले यार ये पैसा बाहर भेजना ना, कितना पैसा इंडिया के बाहर जाएगा, कैसे जाएगा, उसकी क्या कंडीशन है, सब लिखा हुआ है। सो लॉज है। सो आप उसके अंडर एलआरएस स्कीम के अंडर जो पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं थ्रू एन ऑथराइज्ड डीलर जो आरबीआई ने अपॉइंट करा, जिसको राइट दिया कि इंडिया के बाहर पैसा भेज सकते हैं, तो उसको आप बोला कि जो पैसा आप ले रहे हो बाहर भेजने के लिए, साथ उस पे TCS ले ले पांच परसेंट और हमें इस बंदे का पैन नंबर दे दे। यानी जो जो बंदे बाहर पैसा भेज रहे हैं वो अब नजर में आ जाएंगे। उसी तरीके से कहते हैं आप बाहर जाने का अगर कोई ओवरसीज ट्रैवल का पैकेज प्रोग्राम लेते हो, पूरा पैकेज लेते हो जिसमें एयर ट्रैवल, बाहर का घूमना फिरना, साइट सीइंग, रहना, सब कुछ इन्वॉल्व है, पैकेज है। उस पैकेज को बोला गया है overseas travel package programme, OTPP, overseas travel package programme. अब आप ट्रैवल एजेंट को पेमेंट करते हो और वो साथ साथ आपका उस पे TCS कलेक्ट करेगा, and this is from finance act 2020। बाकी डिटेल में बात करते हैं, दो बंदे हो गए। तीसरी बात, अब एक बड़ा इंटरेस्टिंग सेक्शन ले आया, कहता सेलर ऑफ गुड्स, जो बंदा गुड्स बेच रहा है, लेकिन हर सेलर नहीं, ऐसा सेलर जिसकी टर्नओवर, जिसकी टर्नओवर पिछले साल में 10 करोड़ से ज्यादा है। ये इकलौता क्लॉज है जहां टर्नओवर अब चेंज होगी, और इंडिविजुअल एचयूएफ नहीं, कोई भी कंपनी, फर्म, इनके सेल जो हो रही है, aggregate turnover of the immediately preceding year is more than 10 crore, तो जब वो करंट ईयर में किसी एक बंदे को सेल करेंगे 50 लाख से ज्यादा की, रिमेंबर उसके ऊपर tax है, इस बार लिमिट उसके ऊपर लगेगी, पर पे ही है उसको अगर आपने 50 लाख की सेल करी और वो आपको पेमेंट कर रहा है, तो यहां पर पर पे ही नहीं, पर पेयर हो जाएगा। समझो मेरी बात, यहां पर जो लिमिट आ रही है इसके ऊपर होएगी, क्योंकि tax जिसका है उसी की होएगी ना। अब इस बंदे ने अलग अलग सेल करी है ड्यूरिंग द ईयर, इन सब का मिला के 50 लाख नहीं देखना है, इसकी अगर 50 लाख की हुई, इसकी 40 की हुई, इसकी 60 की हुई, इसको आपने 70 लाख की सेल करी, तो आपने सिर्फ उन बंदों की सेल पे TCS कलेक्ट करना है जो 50 लाख से एग्रीगेट ज्यादा हो रही है, because of course over here it will be per payer और बायर। इस सेक्शन में बोला गया 0.1%, बस 0.1% TCS कलेक्ट करो, और वो भी at the time of receipt.
बाकी सारे सेक्शंस जो हमने करे, देखो वो क्या कहता था, at the time of receipt और debit whichever is earlier, but यहां पर 206C1H को दिमाग में डालो, he is only talking about collection of tax at the time of receipt. So 206C1H क्या कहता है, at the time of receipt. तो फटाफट 206C1 क्या हो गया, sale of, sale of alcoholic liquor for human consumption, नहीं भूलेगा। दूसरा क्या था, स्क्रैप। तीसरा क्या था, मिनरल, सबके ऊपर 1% है। तेंदू लीव्स 5% है। टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस 2.5% है। ये तब कलेक्ट करना है अगर आप जो बेच रहे हो अगले ने मैन्युफैक्चर में या पावर जनरेशन के लिए यूज नहीं करा। फिर आए 206C1C, आपने टोल प्लाजा का क्या था दूसरा, पार्किंग लॉट का या माइन और क्वेरी का राइट दिया, जो लीज राइट आपने दिया उसको आप पैसा कलेक्ट कर रहे हो, उसके ऊपर TCS कलेक्ट करोगे। तीसरा क्या था, मोटर कार की सेल 10 लाख से ज्यादा हुई तो आप उस पर tax कलेक्ट करोगे। यहां कितना है, माइन और क्वेरी राइट्स के लिए 2% था, यहां पर is only 1%। Then comes the very important 1G, authorised dealer जब पैसा बाहर भेजने के लिए कलेक्ट कर रहा है उस पर कलेक्ट करेगा एट the rate of 5%। और दूसरा है जो ट्रैवल पैकेज बेच रहा है, जो ओवरसीज ट्रैवल पैकेज है, पूरा पैकेज है, तो उस पर 5% tax कलेक्ट करेगा। एंड लास्ट में जो सेलर है of goods, any goods, any seller, जिसकी टर्नओवर पिछले साल में 10 करोड़ से ज्यादा है, अगर aggregate sale to one person exceeds 50 lakhs in this year, then they will collect tax at the rate of 0.1%. Now with this knowledge, what we are now going to do is a detailed study of each of these sections. तो चलो बच्चों, अब हम करेंगे 206C subsection 1, 1C and 1F. अब सबसे पहले if we go and check, मैंने एक चार्ट आप लोगों को बना के दिया हुआ है, उसको एक बार देखेंगे फिर टेक्स्ट पढ़ेंगे। अभी हम बात कर रहे हैं 206C sub section 1। That means there is a seller, the seller is making a sale to a buyer and he has to collect tax at source. कौन सी सेल है? Alcoholic liquor for human consumption 1%, tendu leaves 5%, timber under forest produce, timber under any other mode other than forest produce. यानी कई बार क्या होता है बेटा, एक फॉरेस्ट का ठेका ले लेते हैं और वहां से लक्कड़ बेचते हैं। आपने फॉरेस्ट का ठेका लिया, वहां से लक्कड़ बेची, या आपने आगे लक्कड़ खरीद के आगे बेची, डजेंट मैटर, दोनों पे आपको कलेक्ट करना है at the rate of 2.5%। Scrap of cost is 1%, Any other forest produce not being tendu leaves और टिम्पर, फॉरेस्ट से कोई भी और चीज आपने कलेक्ट करी जो आपने बेची उसके ऊपर भी ढाई परसेंट है। और इन तीनों के ऊपर जो राइट्स दे रहे हैं is two percent, two percent, two percent, and motor car का मैंने बोला is one percent. Now what we need to understand is, what we need to understand over here is कि जो बंदा सेलर है वो कौन है। सबसे पहले जो सेलर है वो ट्रेडर होना चाहिए, और जिसको वो बेच रहा है वो भी ट्रेडिंग के लिए ही खरीद रहा है, which means being sold for trading other than to be used in the manufacturing और फॉर पावर जनरेशन। ठीक बात होगी। उसके बाद if these goods are being sold by any person not being an individual or HUF, if individual or HUF, then if the turnover in the preceding year exceeds 1 crore or 50 lakhs, यानी 206C subsection 1, ये बात हो रही है 206C subsection 1 की, और यहां हम बात कर रहे हैं और ये हो रहा है 1C की। ये जो राइट्स दिए जा रहे हैं इसके, या जो हम बात कर रहे हैं इसके, if these goods are being sold by any person not being an individual or HUF, तो वो tax कलेक्ट करेगा। पर अगर इंडिविजुअल और HUF बेच रहे हैं तो वो सिर्फ तब tax कलेक्ट करेंगे अगर उनकी टर्नओवर इमीडिएटली प्रीसीडिंग ईयर में उन लिमिट से ज्यादा थी। अच्छा, अब खरीदार कौन है? Because tax तो इनका है, tax तो इसकी जेब से जा रहा है। अब सोचो गवर्नमेंट खरीद रही है लक्कड़, या government is also buying liquor, government is also buying scrap. If the government is buying then there is no TCS. फिर एम्बेसीज हैं। अब जैसे let's say there is Kingfisher and इन्होंने यूएस एम्बेसी को लिकर बेची है, दारू बेची है, alcoholic liquor for human consumption. अब क्या हम यूएस एम्बेसी का भी tax कलेक्ट करवाएंगे? एम्बेसी है बेटा, यूएस गवर्नमेंट की एम्बेसी है या यूके गवर्नमेंट की एम्बेसी है, तो इनके ऊपर कोई tax नहीं होगा। तो इनको सेल करी, if the buyer is the government और the embassy, no TCS. If the buyer is a public sector company, ऐसी कंपनी जिसमें गवर्नमेंट का स्टेक है, public sector company, public limited company नहीं, पब्लिक सेक्टर कंपनी, तो भी TCS कलेक्ट नहीं होगा। और मैंने शुरू शुरू में बोला था कि ये जो मैं वर्ड सिखा रहा हूं ना, public limited, private limited, public sector, PSU, कहीं ना कहीं जाके काम आएंगे, आ रहे हैं ना। तो अगर नहीं रिकॉल होता तो जाके नोट्स पढ़ो, वहां पर वीडियो भी देख लो, तुम्हारे तो हाथ में है, जब बोलोगे मैं दोबारा शुरू हो जाऊंगा उस Lecture में, है ना। तो आओ इधर, अब ये दो बड़े इंपॉर्टेंट हो गए क्लब्स। अब जैसे जिम खाना क्लब ने लिकर खरीदनी है, जिम खाना क्लब को जो अब आप सेल करोगे तो उसके ऊपर tax कलेक्ट नहीं होगा।
और फॉर पर्सनल कंजम्पशन, अगर आपने जो खरीदा वो पर्सनल कंजम्पशन के लिए खरीदा, और अभी मैं बात सिर्फ वन की कर रहा हूं और वन सी की, पर वन सी में पर्सनल कंजम्पशन की तो बात ही नहीं आएगी, वहां तो लीजिंग ऑफ राइट्स है। वन एफ की बात नहीं कर रहे, वन एफ अलग आएगा, मोटर कार वाली बात अलग है। ये जो बातें हो रही हैं पर्सनल कंजम्पशन, विच मींस आप गए दुकान में और आपने दारू खरीदी। क्यों खरीदी? क्योंकि पर्सनल कंजम्पशन है, उस पर tax कलेक्ट नहीं होगा। तो when it is bought for personal consumption, और ये मैं मार्क कर रहा हूं, और it is bought by clubs, इस पे 206C सबसेक्शन 1 में कलेक्ट नहीं होगा। तो चलो अब मैं फटाफट दो चार सवाल पूछता हूं, आप उसके जवाब दो, ठीक बात होगी। अब मैं कहता हूं एक प्रोप्राइटरी कंसर्न है, चलो आओ, there is a proprietary concern. Proprietary concern तो पता ही होगा, इंडिविजुअल है, इसकी टर्नओवर लेस देन और इक्वल टू 100 लाख है प्रीसीडिंग ईयर में। इसने फैक्ट्री से स्क्रैप बेचा, scrap sale, scrap sale let's say एक लाख रुपए की थी। Now what is scrap? Scrap की डेफिनेशन पढ़ेंगे, आओ। So we are going to read the definition of scrap. It means waste and scrap from the manufacture और mechanical working of materials which is definitely not reusable as such, which is definitely not reusable as such because of breakage, cutting up, wear and other reasons. यानी जो आप बेच रहे हो वो as such use नहीं हो सकता है। तो स्क्रैप का मतलब है वेस्ट। जैसे आपकी कपड़े बनाने की फैक्ट्री है, तो जब आप कपड़े का थान लेते हैं, बड़ा सा रोल होता है, उसमें से आप कपड़े के शर्ट के साइज के काटेंगे टुकड़े, तो छोटे छोटे टुकड़े बच जाते हैं। अब ये एज सच यूज नहीं होंगे, इनको आप बेचोगे, अगला उसको जाके रीथ्रेडिंग करके उसके फिर से धागे बना के उसको फिर से करेगा, तो वो बात अलग है। पर वो स्क्रैप क्यों है? क्योंकि वो रीयूजेबल एज सच नहीं है। उसी तरीके से रबड़ के जूते बन रहे हैं, रबड़ की चप्पलें बन रही है, रबड़ के भी बड़े बड़े स्लैब्स आते हैं, फिर उसमें से चप्पलों का साइज से काटा जाता है, जो बाकी पीस बच जाता है वो एज सच कहाँ यूज होगा, उसको फिर पिघलाया जाएगा, उसको फिर दोबारा से नया रबड़ बनाया जाएगा। यानी जब आप बेच रहे हो वो स्क्रैप, समझ में आ गई? So if what you are selling is scrap which is not reusable as such, then you are going to be collecting tax. But individual जो बेच रहा है उसको tax कब कलेक्ट करना है? जब उसकी टर्नओवर इस लिमिट से ज्यादा है, तो हम क्या बोलेंगे? No, scrap is covered, but ये कलेक्ट नहीं करेगा। या हम कहते हैं चलो ये एक्स लिमिटेड है, ये स्क्रैप बेच रही है, अब तो कलेक्ट होगा, पर ये बेच रही है गवर्नमेंट कंपनी को, पब्लिक सेक्टर कंपनी को, अभी भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि सारी कंडीशंस पूरी होंगी तो होगा। तो हमने क्या क्या कंडीशन कर ली बच्चों? सेलर इंडिविजुअल एचयूएफ नहीं होना चाहिए, है तो प्रीसीडिंग ईयर में टर्नओवर की लिमिट्स होनी चाहिए। Buyer public sector company, government embassy नहीं होने चाहिए। और जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि आप अगर क्लब्स खरीद रही हैं ये चीजें या पर्सनल कंजम्पशन के लिए खरीद रहे हैं वो भी TCS नहीं होगा। प्लस अब तीसरी बात मैं कहता हूं जी, एक्स लिमिटेड बेच रही है वाई लिमिटेड को। अब देखो एक्स लिमिटेड है, इंडिविजुअल एचयूएफ की कंडीशन नहीं है, वाई लिमिटेड है, एग्जेम्प्टेड बायर और एग्जेम्प्टेड सेलर में कोई भी नहीं है। ये क्या बेच रहे हैं? टिम्बर, ठीक बात। लेकिन Y limited is buying it for manufacturing furniture. एक और कंडीशन वायलेट होगी, फिर TCS कलेक्ट नहीं होगा क्योंकि उसने बड़ी क्लियरली क्या लिखा है, must be sold for trading other than to be used for processing और मैन्युफैक्चर और पावर जनरेशन। क्लियर होगी बात? At the time of debit और receipt whichever is earlier, ये सेवेंथ ऑफ द मंथ और मार्च के महीने का है तो थर्टीएथ ऑफ अप्रैल। तो ये हो गया हमारा 206C सबसेक्शन 1 एंड 1C। अब आगे चलते हैं 1F पे। अब 1F पे बड़े ध्यान से बात करना। उसने बोला seller of motor vehicle where the value per vehicle is more than 10 lakhs. Per vehicle, per dealer ही होगा ना। अब मैंने लेट्स से मारुति की गाड़ी खरीदी, मारुति की गाड़ी खरीदी और एक मैंने टोयोटा की गाड़ी खरीदी। टोयोटा की गाड़ी खरीदी 12 लाख की, मारुति की गाड़ी खरीदी 3 लाख की। ये डीलर एक्स है, ये डीलर वाई है, दोनों से मैं खरीदने गया हूं, तो TCS कौन कलेक्ट करेगा? अब ये हो गया बायर, tax तो मेरा है पर इन्होंने tax कलेक्ट करना ना, ये है सेलर। अब इसने तो बेचा ही 12 लाख, ये इस पे कलेक्ट कर लेगा। इसने तो बेचा ही 3 लाख, ये तो कलेक्ट नहीं करेगा। सिमिलरली इसने मारुति की गाड़ी दो बंदों को और बेची 6 लाख की, एक को बेची 5 लाख की, ये तीनों पे कलेक्ट नहीं करेगा because the limit obviously is for the buyer. So it is per buyer per seller. तो एक सेलर ने एक बायर को अगर 10 लाख से ऊपर की गाड़ी बेची तो अब सोचो टोयोटा ने एक टाइम पे 12 लाख की गाड़ी बेची मेरे को, थोड़ी देर बाद मैं फिर चला गया 6 लाख की गाड़ी और ले आया, दो गाड़ियां खरीद ली, अब मिला के 18 हो गया। अब क्या TCS कलेक्ट होगा? तो गवर्नमेंट कहती है सिर्फ 12 पे होगा, 6 पे नहीं होगा, because the limit of 10 lakhs is per vehicle. I hope that point is clear. अब otherwise than by way of sale by manufacturers to dealer, अब ये क्या बोल रहा है इसको समझ लेते हैं। अब तीन एग्जांपल लेंगे बेटा। एक्स लिमिटेड, चलिए इसको कर लेते हैं टोयोटा मोटर्स, टोयोटा मोटर्स ने, चलो इसको भी चेंज कर देते हैं, इसको बोलते हैं ग्लोब टोयोटा। ग्लोब टोयोटा को मोहाली में अपना एजेंसी दिया हुआ है। तो ये हो गया मैन्युफैक्चरर, ये हो गया डीलर और ये हो गया बायर, और बायर का नाम है एटी करके एक बंदा है। अब ग्लोब टोयोटा डीलर है, टोयोटा मोटर्स मैन्युफैक्चरर है और बायर है एटी। जब टोयोटा मोटर्स इनको बेच रही है, सपोज वो गाड़ी है 30 लाख रुपए की और ये आगे बेच रहे हैं लेट से 35 लाख रुपए की, प्रॉफिट मार्जिन भी तो होगा ना उनका। माय क्वेश्चन इज, क्या ग्लोब टोयोटा TCS कलेक्ट करेगी एटी से? तो कई बच्चे बोलते हैं सर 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 अभी आपने बताया पर्सनल यूज के लिए हो रहा है तो नहीं होगा, तो मैंने खास बोला था वो किसके लिए है, 206C1 के लिए है। तो यहां पर उसने ऐसा कुछ नहीं बोला, यहां पर्सनल यूज के लिए भी आ रहा है, पर्सनल यूज के लिए भी है, TCS कलेक्ट होगा, लेकिन यहां नहीं होगा क्योंकि उन्होंने क्लियरली बोल दिया डीलर को आप बेच रहे हैं तो इस पे TCS कलेक्ट नहीं होगा, सीबीडीटी ने क्लैरिफाई करा, समझ गए। तो यहां तो होगा ही रिटेल में। तो कई बार क्या होता है, सेकंड हैंड कार डीलर हैं, जैसे ये इंडिविजुअल है, इंडिविजुअल है, इसने गाड़ियां बेची हैं, गाड़ियां बेची हैं, सेकंड हैंड कार डीलर है, एक गाड़ी बेची 12 लाख की, एक बेची 6 की, एक बेची 12 की, चलो 14 कर देते हैं यहाँ पर। दिस इज एक्स को, वाई को, जेड को, और ये है मिस्टर ए। अब क्या मिस्टर ए को TCS कलेक्ट करना है? That is the question. Again remember, गाड़ी बेची है, कलेक्टेबल है, कलेक्टेबल है नहीं है 10 लाख से, बट ये इंडिविजुअल है बेटा, अगर इसकी टर्नओवर पिछले साल में लिमिट से ज्यादा नहीं है तो इसको TCS कलेक्ट नहीं करना है। That condition is also applicable to 206C1F। मैंने अलग से लिखा देखो, being any person not being individual HUF and if individual HUF then if turnover in the preceding year exceeds 1 crore और 50 lakhs। ठीक है, अब बायर कहता है कोई भी पर्सन है अदर देन सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट आ गया, एम्बेसी आ गया, पब्लिक सेक्टर कंपनी, अब यहां पर आया public sector company engage in transportation business, कोई भी पब्लिक सेक्टर कंपनी नहीं, public sector company engage in transportation business को आप बेच रहे हो तो TCS कलेक्ट नहीं करना है। विच मींस ये जो आपकी पब्लिक सेक्टर कंपनीज होती हैं which are running transportation businesses, वो जब गाड़ियां खरीदती हैं 10 लाख से ज्यादा उस पर TCS नहीं होगा। लेकिन अगर public sector company is not into transportation, वो जब गाड़ी खरीदेगी अपने ऑफिस के एम्प्लॉइज के यूज के लिए या कोई जो उनके हायर लेवल के एग्जीक्यूटिव्स हैं उनके यूज के लिए, उस पर TCS लगेगा अगर 10 लाख से ज्यादा की है। और आप यहां देख रहे हैं क्लब्स और पर्सनल कंजम्पशन नहीं है, यानी क्लब्स खरीदेंगे गाड़ियां तो भी TCS है, पर्सनल यूज के लिए खरीदे हो तो भी TCS है। Thus in this case TCS is applicable on purchase for personal use. समझ में आ गई आपको बात? चलो ये दो सेक्शन हमने करे, अब इसको थोड़ा सा डिटेल में करना पड़ेगा।
ये जो रेट्स हमने करे TCS के, जैसे टीडीएस की बात करी थी 14 मई 20 से लेके 31 मार्च 21 तक जो भी बिका उस पे TCS के रेट्स पे भी 25% का डिस्काउंट है। लेकिन अब चेक करते हैं क्या मिसिंग है। जैसे टीडीएस में देखा था क्या मिसिंग है, TCS में देखते हैं। अब तेंदू लीव्स का उसने कर दिया, timber obtained forest lease, timber obtained by any other lease, any other forest, तीनों का कर दिया। चलो आगे चलते हैं, मिलेगा कुछ ना कुछ। स्क्रैप का भी कर दिया, मिनरल्स का भी कर दिया, बीइंग कोल, आयरन और इग्नाइट एंड आयरन और, ये भी आ गया। इनफैक्ट इसको जाके हमने यहां पर ऐड करना चाहिए क्योंकि यहां पर मिसिंग है ये, इसमें मिनरल्स आ जाएगा, minerals being coal, lignite and iron ore. Now please differentiate, actually अभी मैं इसको कराऊंगा जब हम इसकी बात करेंगे। यहां पर माइनिंग है और क्वेरिंग है। आप कोयले की खान को यूज करने का राइट दे रहे हैं वो अलग बात होगी, आप कोयला बेच रहे हैं वो अलग बात होगी। अब कई होते हैं आप कोयला बेचने का काम कर रहे हैं, अब कोयला जब आप बेच रहे हो उसके ऊपर TCS कलेक्ट होगा। ये जो TCS कलेक्ट हो रहा है ऑन द सेल ऑफ कोयला is at the rate of 1%। Minerals का हमने बात करी थी, मिनरल्स की पिछले चार्ट में 1% है। कोयले की राइट देने पे अलग बात होगी, कोयला बेचने पे अलग बात होगी। और अब बताओ कोयला जब पर्सनल यूज के लिए बेचा तो TCS कलेक्ट नहीं होगा। कोयला जिसने बेचा अगर वो इंडिविजुअल एचयूएफ है और प्रीसीडिंग ईयर में वो टर्नओवर की लिमिट से ज्यादा नहीं है तो भी कलेक्ट नहीं होगा। So we basically need to understand the difference between these two, rights for mining of coal and sale of coal, lignite and iron ore. Now what is coal, what is lignite, what is lignite and what is iron ore, एक बार चेक करते हैं। तो कोयला तो देखा ही होगा आप लोगों ने, it is hard rock which can be burnt as a solid fossil fuel. तो कोयला ऐसा दिखता है। लिग्नाइट जो है बेटा is often referred to as brown coal, ये सॉफ्ट ब्राउन कोयला है। एंड आयरन ओर, ये जो आपको दिख रहे हैं इनमें लोहा एम्बेडेड होता है, धरती में से मिलता है सारा कुछ। फिर इन नगेट्स को पिघलाया जाता है, पत्थर हटाया जाता है, लोहा को अलग करा जाता है, फिर उसको पिघला के आपके बाकी लोहे के प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं। तो हम जो बात कर रहे हैं वो ये है कि जो बंदा मिनरल्स बेच रहा है, कोल, लिग्नाइट और आयरन ओर, वो भी TCS कलेक्ट करेगा at the rate of 1%। और ये जो सारी कंडीशंस करी हमने उस पर भी लगेंगी। नाउ उसका रेट भी उसने कम कर दिया, तो क्या रह गया, क्या रह गया यहां से आप देखो, alcoholic liquor for human consumption रह गया, अल्कोहलिक।
liquor for human consumption, यानी उसका रेट नहीं कम करा, कहते दारू के ऊपर नहीं हम कम करेंगे, तो एक परसेंट पहले था, एक परसेंट ही बाद में है। There is no change on alcoholic liquor for human consumption. फिर लीज ऑफ लाइसेंस जो था उसका भी उसने कम कर दिया सारा, two zero six C one C भी आ गया। वन एफ में सेल ऑफ मोटर कार भी कम हो गया। वन एच जब करेंगे वो भी आप देखोगे कम हो गया। लेकिन आप क्या देख रहे हो यहां पर two zero six C one G नहीं आया, यानी उस पे no reduction of rates, no reduction of rates. तो दो बातें याद रखो, alcoholic liquor for human consumption का कोई रेट रिड्यूस नहीं हुआ और two zero six C one G में कोई रेट रिड्यूस नहीं हुआ। अब मिनरल्स की बात करेंगे थोड़ी बात। अभी वो कहता है under two zero six C tax is required to be collected at source by the seller at the specified rate on certain goods like alcoholic liquor, tendu leaves, scrap at the time of sale. One of the significant segments of the Indian economy is the mining sector. However, trading of minerals is largely unregulated, leading to non-reporting or under-reporting of mineral trading transactions for taxation purpose. तो गवर्नमेंट कह रही है कोयले की ट्रेडिंग एंड हमारा पूरा पावर सेक्टर अभी भी काफी हद तक कोयले पे निर्भर है। एक वो पिक्चर भी आई थी रणवीर कपूर, रणवीर सिंह सॉरी, और अर्जुन कपूर वाली पिक्चर थी, this was गुंडे, जिसमें कोल माफिया की बात करी गई थी। तो गवर्नमेंट कह रही है कोयले की ट्रेडिंग बहुत अनरेगुलेटेड थी, तो 2012 में गवर्नमेंट ने क्या बोला कि कोयले की ट्रेडिंग पे भी हम TCS कलेक्ट करेंगे वन परसेंट, जो अभी मैंने आपको बताया। पर कौन से कोयले, आ, कौन से मिनरल्स, कोल, लिग्नाइट और आयरन ओर। सो तीन याद कर लो, कोल, लिग्नाइट और आयरन ओर भी आ गया। However the seller shall not collect tax on sale of the said minerals if the same are purchased by the buyer for personal consumption, for the purpose of manufacturing, processing or producing, or for the purpose of generation of power. तो ये बात याद रखनी यहां पर ज्यादा जरूरी है कि मैंने बोला कोयला काफी हद तक हमारे पावर जनरेशन सेक्टर में यूज होता है, तो अगर आप एज अ ट्रेडर बेच रहे हो और वो आगे पावर जनरेशन में यूज हो रहा है तो इसको आप TCS कलेक्ट नहीं करेंगे। या आप किसी फैक्ट्री को बेच रहे हो और वहां पर उनके भट्टे हैं या बॉयलर्स हैं जिसमें कोयले की जरूरत पड़ती है, so they are going to be using it for manufacture processing, वहां पर भी TCS कलेक्ट नहीं होगा। Then बेटा two zero six C one F पे सीबीडीटी ने कुछ सर्कुलर दिया जिसमें कुछ क्लैरिफिकेशंस दिए हैं, हम वो पढ़ेंगे circular. Whether TCS at one percent is on sale of motor vehicle at retail level और also on sale of motor vehicles by manufacturers to dealers. तो आप बोलोगे सर अभी तो आपने कराया, तो बेटा मैंने जो शॉर्टकट कराया, समरी कराई, वो इसलिए कराया क्योंकि ये क्लैरिफिकेशन आई थी। तो क्या लिखा है? He says to bring high value transactions within the tax net, section 206C has been amended to provide that the seller shall collect tax at 1% from the purchaser on sale of motor vehicle if the value exceeds 10 lakhs. This is brought to cover all transactions of retail sale. Retail matlab end customer. And accordingly, it will not apply on sale of motor vehicles by manufacturer to dealers or distributors. ठीक बात। Whether TCS at 1% on sale of motor vehicle is applicable only to luxury cars. CBDT जब ऐसी क्लैरिफिकेशन देती है ना, क्योंकि लोग सवाल पूछते हैं कि भाई ये 1% सिर्फ लग्जरी कार्स पे है। सीबीडीटी ने बोल दिया भाई अब तुम बोलो, मैंने बोल दिया 10 लाख के ऊपर गाड़ी पे, अब तुम उसको लग्जरी बोलो या नेसेसिटी बोलो, हमें क्या लेना देना, वैल्यू बता दी हमने 10 लाख से ऊपर की होएगी तो कलेक्ट करना। फिर whether TCS, TCS as 1% is applicable in case of sale to government departments, embassies, consulates, United Nations. तो उन्होंने बोल तो दिया कि इन सब पे नहीं है। Whether TCS is applicable on each sale of motor vehicle or aggregate value. तो मैंने आपको क्या बताया था, ये लिमिट जो है is applicable to each sale, not to aggregate value. Whether TCS at 1% on sale of motor vehicle is applicable in case of an individual. He says the definition of seller, an individual who is liable to tax audit. और ये जो है अब क्या बदल गया है, turnover is more than 1 crore और receipts are more than 50 lakhs in the immediately preceding year is sold shall be liable to collect tax at source on the sale of vehicles made by him. How would the provisions of TCS on sale of motor vehicle be applicable in case where the part of the payment is made in cash and part is made by check? तो एक चीज बताओ, हमने मोड ऑफ पेमेंट की कहीं बात करी? हमने ये बोला कि जब कैश में सेल होएगी तभी TCS कलेक्ट होगा? नहीं हुआ ना, पर सवाल तो आ गया दिमाग में, तो उन्होंने जवाब दिया the provisions of TCS on sale exceeding 10 lakhs is not dependent upon the mode of payment. Any sale, चाहे तुमने चेक से पैसा लिया, कहता मुझे इस पे TCS चाहिए। ये क्लैरिफिकेशन हो गई, ठीक है। अब last part, scrap means waste and scrap from manufacture और mechanical working of materials which is definitely not reusable as such because of breakage. अब हुआ क्या, एक बहुत बड़ी शिप थी, शिप समझते हो ना, अब शिप जब सेल करना बंद कर देती है, यानी अब ये कंडम हो गई है, बेकार हो गई है, ये जाती है शिप ब्रेकिंग ऐसे लोग होते हैं शिप ब्रेकिंग करते हैं। ये क्या करते हैं, इस शिप के सारे पुर्जे अलग-अलग करते हैं और कुछ पुर्जे जो अलग-अलग हुए उनको सेल करते हैं। अब हमारा मुच्छड़ ने इनके ऊपर एक नोटिस भेज दिया कि भाई आप लोगों ने जब ये सेल करी आपने TCS नहीं कलेक्ट करा तो आप हो गए असेसी इन डिफॉल्ट, मैं तो आपसे पेनल्टी भी लूंगा। तो इन लोगों ने बोला कि भाई ये तो स्क्रैप थोड़े है। तो कहता कैसे नहीं है, जब शिप टूट गई तो जो बिका वो स्क्रैप है। कहता है इसके इतने बड़े बड़े पुर्जे होते हैं, शिप है भाई, इतने बड़े बड़े पुर्जे हैं, ये तो एज सच यूज हो रहे हैं वहां पर आगे, इनको तोड़ के कुछ रीप्रोसेसिंग नहीं करनी पड़ती, मैंने तो बेच दिया, अगले ने फैक्ट्री में लगा लिया। कहता है ये जो पुर्जे बिक गए and they are usable as such is not scrap, because scrap की डेफिनेशन कहती है नॉट यूजेबल एज सच, समझो। तो उनको बोला गया इस पे कोई TCS कलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। तो बेटा what we covered is comprehensively 206C1, 1C, 1F, और जो मैंने चार्ट्स में कराया वो सारी बातें यहां टेक्स्ट फॉर्म में भी लिखी हैं। You can go through them and then we move on to the new sections that are added by Finance Act 20. चलो बेटा, अमेंडेड सेक्शंस फाइनेंस एक्ट 20 और खासकर मई 21 और नवंबर 21 के लिए ये हो गए इंपॉर्टेंट। पहली बात समझो, ये देखो, ये है 1/10/20 से आया सेक्शन, यानी साल के आधे में आया, यानी यहां हो गया लफड़ा, क्योंकि ये provisions will only be applicable for any transaction after 1/10। अब समझ के ये पहले तो इसको ठीक कर लो। And you know when I am doing the notes here, I am assuming कि आपके हाथ में नोट्स हैं और आप उन नोट्स को वहीं खोल लेते हैं जहां ये लेक्चर शुरू हो रहा है। उसके बाद आपको वहां पर जो भी नोटिंग करनी है आप करते जाओ। एक बात इतना I think I can take for granted कि तुम ca के स्टूडेंट हो, इतना इंटेलिजेंस तो होगा। नाउ समझो, यहां पर पहला आया on foreign remittance through liberalised remittance scheme LRS and on selling of overseas tour package, ये दोनों आ गए 206C1G में। और ये आ गया on sale of goods over a limit, ये आ गया 206C1H। ये दोनों section with effect from 1/10/20 आए हैं। और यहां क्वेश्चंस करने पड़ेंगे डिटेल में। पहले एक बार ओवरव्यू, आपको पता है ये चार्ट बना दिया मैंने आप लोगों के लिए, सब कुछ है, समझने में थोड़ा सा वक्त लगेगा। आओ पहले तो इमेजिन करो इंडिया के बाहर पैसा रिमिट हो रहा है, कौन रिमिट कर रहा है? Authorised dealer. ये भाई कौन है जिसको आरबीआई ने ऑथराइज दिया हुआ, लाइसेंस दिया हुआ, तू कर सकता है। अगर इसके अलावा कोई और बंदा करेगा तो उसको स्मगलिंग बोलेंगे, उसको जेल डालेंगे। No one can send money outside India except through authorised channels permitted by RBI. अब आरबीआई ने एक स्कीम निकाली, एलआरएस स्कीम, जिसमें मैंने बोला ढाई लाख डॉलर तक, डॉलर रुपये नहीं बोल रहा, ढाई लाख डॉलर तक आप इंडिया के बाहर भेज सकते हैं। तो एक बंदा जो पैसा भेज रहा है बाहर उसको बोलेंगे बायर। इसने ऑथराइज्ड डीलर को पैसा दिया इस स्कीम के अंडर ट्रांसमिट करने के लिए। और अब ध्यान से सुनना, where the aggregate amount per annum per dealer is more than 7 lakhs. इसका क्या मतलब हुआ? अब एक भाई साहब है एक्स, दो ऑथराइज्ड डीलर के पास चले गए, इसके थ्रू 7 लाख रिमिट करा, इसके थ्रू 7 लाख रिमिट करा। अब कलेक्ट तो इन्होंने करना ना, अब इसको क्या पता आपने दूसरे से क्या करा। तो the limit is per remitter per buyer. अब इसने किसी और बंदे के भी रेमिट करे 10 लाख रुपए, तो आप समझो वो तो सिर्फ इस पे कलेक्ट करेगा ना, इसके 7 लाख पे तो कलेक्ट करेगा ही नहीं। I think ये बात क्लियर होने हो जानी चाहिए अब तक। So it is per remitter per buyer, जो रेमिट कर रहा है और जो आगे रेमिट कर रहा है, दोनों बंदे, जो बंदा जो पैसा भेज रहा है और ये दोनों का लिमिट लगेगी। भाई एक ऑथराइज्ड डीलर के थ्रू एक बंदे ने एक साल में अगर 7 लाख से ऊपर करा तो TCS कलेक्ट करेगा ये बंदा, पर कितने पे? सपोज 8 लाख करा तो 1 लाख पे करूं या 7 लाख पे? तो इमीडिएट रिएक्शन आता सर 8 लाख पे ना। यहां देखो क्या लिखा है, on amount in excess of 7 lakhs, यानी अगर 8 लाख रिमिट करा ना बेटा तो 1 लाख पे कलेक्ट होगा at the rate of 5%। क्या बेटा? 5%। हाँ, इस बंदे को अपना पैन नंबर देना है, अगर इसने पैन नहीं दिया तो रेट 10% हो जाएगा। रेट क्या हो जाएगा? 10%। अब TCS के चैप्टर में if we come to the first page, आ जाओ जरा वापस, देखो जरा यहां क्या लिखा, आ जाओ। यहां पर मैंने लिखा हुआ है furnishing of PAN by the payer, यानी बायर। बायर अगर पैन नहीं देता है then the tax shall be collected at the higher of twice the rate mentioned in the relevant section or 5%, twice the rate और 5% whichever is higher. तो अगर मैं स्क्रैप की बात करूं, 1% था, ट्वाइस क्या हो जाएगा बेटा? 2%। तो अगर बायर ऑफ स्क्रैप ने अपना पैन नंबर नहीं दिया तो TCS 5% होगा, ट्वाइस द रेट और 5% whichever is higher. Timber का कितना बेटा? 5%, ट्वाइस द रेट कितना हो गया? 10%। सो 10% और 5% whichever is higher. Similarly minerals की जो toll plaza, minerals, parking lot का जो देते थे 2% इंटू 2 4%, और 5% which ever is higher. बस आई थिंक इसके बाद आप लोग कर लोगे। तो TCS में इट इज ट्वाइस, टीडीएस में कितना था 20% और the rate applicable whichever is higher, यहां क्या है 5% और the rate applicable whichever is higher. अच्छा, अब एक और बात याद रखोगे, यहां पर टीडीएस जो है, टीडीएस जो है, अगर आप जो पैसा रेमिट कर रहे हो वो आपने लोन लिया हुआ है और एजुकेशन के लिए लिया है। चलो अब एक बात करते हैं, जब हम इनकम tax में जाएंगे एक हमें सेक्शन मिलेगा 80E करके। 80E क्या कहता है कि आपने इंडिया में, इंडिया में, मैं फिर लिख रहा हूं किसमें, इंडिया में किसी बैंक से, किसी अप्रूव्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन लिया। लोन किस लिए लिया है? एजुकेशन के लिए, लोन फॉर एजुकेशन। और एजुकेशन आपकी चाहे इन इंडिया है चाहे आउटसाइड इंडिया, इससे फर्क नहीं पड़ता। लोन आपने जो लिया वो बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इंडिया से है, और उसके ऊपर जो आप इंटरेस्ट पे कर रहे हो, whatever is the interest you are paying, उस इंटरेस्ट की आपको अपनी जीटीआई में से डिडक्शन मिल जाती है 80E की। करेंगे जब डिडक्शंस के चैप्टर में पहुंचेंगे। अभी क्या कह रहा है, कहता अगर आपने ये लोन का पैसा लिया और इंडिया के बाहर रिमिट कर रहे हो, अब इस पे TCS कलेक्ट हो गया, पर इस पे TCS का रेट उसने क्या करा, उसने करा 0.5%, 0.5%, वो भी on amount in excess of 7 lakhs. So दो रेट हो गए, एक 5% का, एक 0.5% का, where the amount being remitted is taken as a loan for education from entity covered by section 80E। चलो ये बात भी होगी नाउ। और अगर 0.5% वाले केस में पैन नंबर नहीं आया तो डबल क्या हो जाएगा 1%, और 5% विच एवर इज हायर तो कितना हो जाएगा 5%। तो यहां पर रेट हो जाएगा 10%, या अगर 0.5% वाला है और पैन नहीं आया तो रेट हो जाएगा 5%, क्योंकि यहां है 5% का डबल विच इज 10% और 5% विच इज हायर, और वहां है 0.5 का डबल 1% और 5% विच एवर इज हायर, वहां 5% हो गया। नाउ जो बंदा रेमिट कर रहा है पैसा, जो बंदा पैसा रेमिट कर रहा है वो कौन नहीं होगा? सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट रेमिट कर रहे हैं, ऑब्वियसली उनसे tax कलेक्ट नहीं करेंगे। एम्बेसी वगैरह कर रहे हैं, when I say embassy it includes representation of a foreign state and consulate, वो फॉरेन जो गवर्नमेंट्स वगैरह को रिप्रेजेंट करते हैं वो सारे आगे। लोकल अथॉरिटी रिमिट कर रही है तो भी नहीं होगा, और other person as the government may specified, और, और where the buyer is liable to deduct TDS under any section and has deducted TDS under that section, उसको भी ये सेक्शन नहीं लगेगा। अब आपके लिए बहुत जरूरी है कि सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट, एम्बेसी एक्सेट्रा को ये सेक्शन नहीं लग रहा है, लोकल अथॉरिटी को ये सेक्शन नहीं लग रहा है। और यहां पर आप कहीं देखोगे इंडिविजुअल और एचयूएफ की टर्नओवर एक करोड़ से ज्यादा है, पचास लाख वाली कोई कंडीशन नहीं है। वो two zero six C one में थी, two zero six C one C में चेक कर ली और वन एफ में चेक कर ली, बाकी जगह नहीं है। अब दूसरी बात करेंगे, अब हम बात करते हैं एक बंदा सेलर है। अब ये सेलर क्या है? He is selling tour packages. चलो ये क्या बेच रहा है? Tour packages. Overseas tour program package means any tour package which offers visit to a country or countries or territory or territories and बेटा the word is outside India, यानी इंडिया में घूमने के पैकेज पे TCS कलेक्ट नहीं हो रहा, ओवरसीज टूर पैकेज है। And includes expenses for travel, hotel और बोर्डिंग लॉजिंग और any other expenditure of similar nature और एनी रिलेशन देरेटो। तो आप समझिए पैकेज का मतलब होता है सब कुछ। अब सोचो मेक माई ट्रिप है, यात्रा डॉट कॉम है, मैं बैठा हूं, मैंने यूएसए जाना है, मैं मेक माई ट्रिप पे जाता हूं, मैं अपनी टिकट बुक कराता हूं, फिर मैं जाता हूं A I R B N B, अगर कभी नहीं सुना तो उस ऐप को डाउनलोड करो। आजकल लोग क्या कर रहे हैं, अपने अपने घर किराए पे चढ़ा देते हैं छुट्टियों में, तो बाहर बहुत सुंदर सुंदर घर मिलते हैं। इनफैक्ट जब भी मैं यूरोप ट्रैवल करता हूं मैं तो A I R B N B से ही बुकिंग करता हूं। अब मैंने टिकट बुक कराई यात्रा से, A I R B N B से बुक कराया मैंने अपना रूम, ट्रैवल कहीं और से बुक कराया। अब इस केस में पैकेज नहीं लिया मैंने, इधर कोई TCS नहीं है, नो TCS. मैं मेक माई ट्रिप पे जाता हूं और उनका पैकेज बना हुआ है यूएसए का, जिसमें एयर टिकट, घूमना फिरना रहना सब इकट्ठे है। जब उसको खरीदूंगा तो उनकी साइट पे tax कलेक्शन का ऑप्शन होना चाहिए, ऑप्शन मतलब होना चाहिए कलेक्शन। लेकिन जब एयर टिकट्स खरीदूंगा तब नहीं होगा, या मैं सिर्फ होटल बुक कराऊं यूएसए के तब भी नहीं होगा। पैकेज पे है बेटा, will not cover booking of tickets, hotels through the seller. So seller कौन है? जो बंदा क्या बेच रहा है, overseas tour program package, overseas travel या ओवरसीज टूर प्रोग्राम पैकेज OTPP बेच रहा है। ये कोई भी हो सकता है, उन्होंने डिफाइन नहीं करा है, यानी ये इंडिविजुअल चला रहा है, HUF चला रहा है, कोई भी चला रहा है, डजेंट मैटर, उनकी टर्नओवर जो मर्जी हो, इनको tax कलेक्ट करना है। अच्छा, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है बेटा, सात लाख वाली लिमिट यहां कहीं नहीं है, वो सिर्फ वो बाहर रेमिटेंस वाले पे थी, यहां कोई लिमिट नहीं है। ये सेलर रेजिडेंट हो नॉन रेजिडेंट हो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बायर रेजिडेंट हो नॉन रेजिडेंट हो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। अब सोचो एक इंडिया में टूर ऑपरेटर है, जापान में बैठे बंदे ने उससे टूर बुक कराया लंदन के लिए।
tax कलेक्ट होगा, क्योंकि उसने बड़ी क्लियरली बायर भी डिफाइन नहीं करा है, रेजिडेंट भी आ रहा है, नॉन रेजिडेंट भी आ रहा है, सेलर में भी आ रहे हैं, और यहां रेट है पांच परसेंट। और अगर पैन नहीं आएगा तो क्या हो जाएगा बेटा rate double which is ten percent और five percent whichever is higher, तो हो जाएगा टेन परसेंट। क्लियर होगी बात? हाँ। अब एक बात और पते की याद रखनी है जो यहां पर जरूरी है, वो ये है कि कब जब मैंने गया, सपोज मैंने मिस्टर एक्स है, एक ट्रैवल एजेंट है, मिस्टर एक्स है और हम हैं मिस्टर ए, चलो मैंने इनसे पैकेज खरीद लिया, दो लाख का भी खरीदा तो भी चलेगा, चलो मैंने बारह लाख का पैकेज खरीद लिया, इन्होंने बारह लाख पे मेरे से tax कलेक्ट कर लिया पांच परसेंट के हिसाब से। अब ये जो मिस्टर एक्स हैं ये ऑथराइज डीलर के पास गए और उनके थ्रू रेमिटेंस करी आगे जहां पर इन्होंने होटल बुकिंग करानी, क्योंकि मैंने तो इनको साथ पैसा दे दिया, अब ये आगे पेमेंट करेंगे। अब ये ऑथराइज डीलर है नहीं, सेलर ऑथराइज डीलर है नहीं, तो रेमिटेंस करेगा ऑथराइज डीलर के लिए। अब ऑथराइज डीलर कहता है तू मेरे थ्रू बारह लाख रुपए रेमिट करा रहा है, अब मैं इस पे भी tax लूंगा, TCS है क्योंकि वो तो यहीं आ गया, collection for money remitted outside India. तो गवर्नमेंट ने बोला ये दो दो बार हो जाएगा भाई, no TCS on subsequent remission. तो मैंने बोला अगर ये सेलर खुद रेमिट कर रहा है, खुद रेमिट कर रहा है तो तो एक बार उसने कलेक्ट करके कर ही लिया, अगर किसी के थ्रू कर रहा है तो भी उसने कलेक्ट कर लिया, तो यहां दोबारा TCS कलेक्ट नहीं होगा। अब इसको यहां पर हमने टेक्स्ट फॉर्म में सारा लिखा हुआ है, ये सारी बात टेक्स्ट फॉर्म में लिखी है, you can read them. Then I have illustrations for you, let's do them for two zero six C one G. In the following cases, तो मेरे साथ हो नहीं हो, सीधा बैठ जाओ, क्या बोल रहा हूं मैं, in the following cases discuss the applicability of TCS in the hands of Mr. X as per two zero six C one G. He remits the following amounts through the authorized dealer during the previous year. मतलब मिस्टर एक्स कौन है हमारे केस में, बायर है, ऑथराइज्ड डीलर के थ्रू भेज रहा है। एक सात बीस को दो लाख रुपया उसने ट्रांसफर करा। अब एक सात, अरे सेक्शन ही एक दस को आया, कोई TCS नहीं है। अच्छा वैसे भी सात लाख से कम था है ना, चलो ये तो है नहीं। ग्यारह दस को चार लाख रुपए दिए। अब एक बात मेरी समझ नहीं आ रही है, जो सात लाख गिनने हैं एक दस से पहले वाले भी गिनने हैं? हाँ अभी वही करवा रहा हूं। देखो अब क्या हुआ, TCS अभी भी नहीं है क्योंकि aggregate does not exceed seven lakh, दोनों का मिला के भी नहीं है। अच्छा तीसरा ढाई लाख भेजा, अब चार प्लस दो छह प्लस ढाई कितना हो गया, साढ़े आठ, साढ़े आठ माइनस सात, अब डेढ़ लाख पे पांच परसेंट TCS कलेक्ट करेगा। कौन कलेक्ट करेगा? ऑथराइज डीलर, मिस्टर एक्स की जेब से जाएगा। चलो एक क्वेश्चन हो गया। आओ, he remits the following amount through the authorised dealer.
अब ये एक सात को बारह लाख रुपए रिमिट कर दिया भाई, सात से तो ज्यादा है और एक दस से पहले है, एक दस से पहले लॉ ही नहीं था, तो नो TCS. चलो आगे चले। He remits the following amount through the authorised dealer. पहला है एक सात को बारह लाख, फिर आया ग्यारह बारह को एक लाख। अब सात लाख तो खत्म हो चुका है, अब दिमाग में आता है सात लाख मैं करूं तेरह लाख माइनस सात पांच पे करूं ना, जो एक दस से पहले रेमिट हो गया उस पर tax नहीं कलेक्ट हो सकता। हाँ, वो गिनती में आ जाएगा सात लाख की, यानी सात लाख की गिनती पूरी होगी। अब यहां एक लाख पूरे पे TCS कलेक्ट होगा पांच परसेंट में। समझ में आ गई बात? Now he remits the following amounts again through the authorised dealer during the previous year, पांच लाख रुपए एक सात को। अब इस पे नो TCS है। यहां पर एक लाख और आ गया, पांच प्लस एक छह, अभी भी सात लाख एक्सीड नहीं हुई तो कोई TCS कलेक्ट नहीं होगा। और ये फॉर his sons education है, यहां रेट अभी पॉइंट फाइव परसेंट वाला नहीं है, वो तब होगा जब लोन आपने लिया है और वो रेमिट कर रहे हो, ये तो अपनी जेब से कर रहा है, इसमें फर्क करो। अब एक सात को पांच लाख करे फॉर his sons education, चार लाख करे। अब नौ माइनस सात, क्योंकि चार लाख यहां है, पांच प्लस चार नौ माइनस सात, दो लाख पे tax होगा एट पांच परसेंट। अगर यही पंद्रह होता बेटा तो पूरे चार पे कलेक्ट होता। समझ में आ गई बात? ये बातें क्लियर होनी चाहिए। कम ऑन नेक्स्ट। अब ये कहता पांच लाख रेमिट करा for his son's education in USA, he has taken a loan from a bank in India eligible for ATE, पर ये एक साथ को है, नथिंग। अब ये आ गया चार लाख, अगेन वही लोन का बैलेंस जा रहा है। अब यहां पर दो लाख पे होगा at the rate of point five percent. ठीक होगी बात? चलो अब टूर पैकेज की बात करते हैं। X limited is in the business of selling OTPP, यानी ये कौन हो गया? सेलर। ही सेज एक सात बीस को बारह लाख का पैकेज बेचा, मिस्टर ए को बेचा for his tour to USA, पर ये तो एक साथ है, कोई TCS नहीं है। फिर ग्यारह दस को एक्स लिमिटेड ने चार लाख का पैकेज बेचा बी को for his tour to Europe. Okay, X limited remits the amount to USA through his authorised dealer. अब समझो यहां सात लाख की कोई लिमिट नहीं है, ये एक दस के बाद है, इस पे TCS will be collectible by X limited as there is no limit. समझ में आ गई बात? और बाद में ऑथराइज्ड डीलर कोई भी नहीं कलेक्ट करेगा क्योंकि एक ट्रांजैक्शन पे हो गया। Subsequent remittance outside India through the authorised dealer is not liable for TCS. आ रहा है, आएगा भी, बहुत क्वेश्चन करेंगे।
दो बारह को ढाई लाख रुपए for tour package to Mister A for his tour to London. अच्छा ये मिस्टर ए है, ये मिस्टर बी है, फिर आ गया मिस्टर ए, पर यहां फर्क ही नहीं पड़ता बेटा, कोई एग्रीगेट अमाउंट तो नहीं है, हर बार लेना, चाहे दस हजार का आपने टूर पैकेज लिया और दस हजार में फॉरेन ट्रैवल होगा नहीं ना, सो ढाई लाख रुपया भेजा है, सो ढाई लाख पे कलेक्टेबल है at the rate of five percent. चार बारह को एक लाख है, Mister A booked his air ticket through X Y limited, ये टूर पैकेज नहीं है, इस पे TCS कलेक्ट नहीं होगा। छह एक को X for a tour package to Shimla, ये ओवरसीज नहीं है, इसलिए कोई भी TCS कलेक्ट नहीं होगा। अब इन सारी बातों को ध्यान से पढ़ो, नोट्स आपके पास है, अंडरलाइन हमने करा हुआ है, चार्ट्स को अच्छी तरह मेमोराइज करो, क्योंकि एक ही चार्ट में मैंने कोशिश करी सब कुछ समराइज कर दूं ताकि तुमसे गलती ना हो। जब ये हो जाए फिर आगे चलो। तो बेटा let us continue with the last part of TCS 206C1H। अच्छा एक बात याद रखना बेटा, when you go and you know search for the past years questions on TCS, बहुत सारे नहीं मिलेंगे। अभी तक icai ने TCS पे बहुत सारे क्वेश्चन नहीं डाले, जो डाला है वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूं। This is one question that came in 2019। उसमें क्या पूछा गया, what are the clarifications made by CBDT with respect to 206C1F relating to following issues, whether TCS on sale of motor vehicle is applicable only to luxury cars. अभी करा हमने क्वेश्चन सीबीडीटी का क्लैरिफिकेशन का, ये पूछा उसने, whether TCS is applicable on each sale or aggregate value of sale of motor vehicles exceeding 10 lakhs, whether TCS is applicable in case of an individual, और ये हमने जवाब देना है with respect to 206C1F। अब आप नोटिस करो, मैंने आपके दिमाग में सेक्शंस डाले, सब सेक्शन भी डाले, 1, 1C, 1F, 1G, 1H। कई बच्चे सोच रहे होंगे कि पता नहीं इतना डिटेल में करना भी होता नहीं करना होता है। See ultimately I I keep repeating, I am not going to do anything that ICAI does not expect of you. आपके लिए पूरी उम्र पड़ी है tax के एक्सपर्ट बनने की, फाइनल लेवल भी है, पर इंटरमीडिएट लेवल पे जो icai एक्सपेक्ट कर रहा है वो तो मैं कराऊंगा। और मैंने आपको बोला मैं पहले सारे टेन ईयर पेपर्स, सारे आरटीपी, सारे मॉक टेस्ट चेक करके डिसाइड करूंगा कि किस लेवल पे पढ़ाना है। अब देखो उसने यहां नहीं लिखा मोटर व्हीकल का है, हाँ लॉजिकली यहां तुक्का मार लोगे कि मोटर व्हीकल लिखा था तो वहां पर सेक्शन ऑब्वियसली मोटर व्हीकल का है। फिर सीबीडीटी का क्लैरिफिकेशन है, अब बच्चा पेपर में बैठा कंफ्यूज हो जाएगा, उसको लगेगा सर ने तो कराया ही नहीं। हमने सीबीडीटी का क्लैरिफिकेशन भी पढ़ा, पढ़ने के बाद आंसर सिंपल आ जाना चाहिए। In case of an individual हमने कहा बिल्कुल है, बट प्रीसीडिंग ईयर में टर्नओवर स्पेसिफाइड लिमिट से ज्यादा होनी चाहिए। Whether TCS on sale of motor vehicle is at retail level also or only by manufacturer to distributor. उल्टा बोल रहा है, मैन्युफैक्चरर टू डिस्ट्रीब्यूटर तो है ही नहीं, सिर्फ किस पे है, रिटेल लेवल पे। So this question for 4 marks, you know, या तो पेपर में इतना सिंपल क्वेश्चन है कि भाई हमारे तो 4 आएंगे ही आएंगे, या गूगली है, तो करके सब कुछ जाना है, पता नहीं कब कैसे। और ये पहला क्वेश्चन था TCS पे जो आया इतने सालों में। मैं 10 साल से TCS पढ़ा रहा हूं, पर पहला क्वेश्चन आया on TCS. So ultimately understand, we are not only preparing for a paper that has already come, हम उस पेपर की तैयारी कर रहे हैं जो आ सकता है और कोई भी टॉपिक बीच में से इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो ये वाले तो अमेंडमेंट्स हैं बेटा, इसमें तो पक्का ही कुछ ना कुछ शायद पूछ ले, ना पूछे तो ना पूछे, पर पूछ तो सकता ही है। तो आइए 206C 1H, मैंने बोला उसने किसको पकड़ा, सेलर ऑफ गुड्स। और पहली बार, पहली बार गुड्स के ऊपर टीडीएस या TCS इनकम tax में आया। गवर्नमेंट को tax से मतलब है, वो कहता है कोई भी ऐसा सेलर जो बड़ा सेलर है, कौन सा सेलर है, बड़ा सेलर है। बड़ा सेलर कौन है, जिसकी प्रीसीडिंग ईयर में टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है, पहले ये समझो। और यहां पर उसने इस सेक्शन में जो वर्ड टर्नओवर है वो डिफाइन करा और बाद में सीबीडीटी ने क्लैरिफाई करा। पहली बात समझो, ये लग रहा है ऑन सेल ऑफ गुड्स, यानी सर्विसेज की सेल पे TCS नहीं लग रहा है। लेकिन जब एग्रीगेट टर्नओवर निकाल रहे हैं इस बंदे की, उस समय कहता है उसकी aggregate turnover low which could include goods and services, and then CBDT clarifies will include the value of GST. For example मैं कहता हूं 7 लाख रुपए गुड्स की टर्नओवर थी पिछले साल में, 4 लाख रुपया सर्विसेज की टर्नओवर थी, और इन सब पे मिला के जीएसटी था जो ये चलो फिगर्स इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी है, तो टोटल टर्नओवर कितनी होगी, 11। अगर हम जीएसटी निकाल देते हैं तो वो लेस देन 10 करोड़ हो जाती है, पर जीएसटी के साथ वो मोर देन 10 करोड़ है। हमने फिगर जो डिसाइड करनी है whether he is liable to collect tax और not, will include GST amount, will include the services amount. लेकिन अब करंट ईयर में उसके पास गुड्स का पैसा आया एक बंदे से 30 लाख रुपया, दूसरे बंदे से 70 लाख रुपया गुड्स का, सर्विसेज का आया 40 लाख रुपया। हमने सर्विसेज के पैसे पे TCS कलेक्ट नहीं करना है, उस पे तो आपको देखना पड़ेगा कोई टीडीएस का सेक्शन है या नहीं है, यानी इसको जब पेमेंट आएगी तो इसके पैसे पे कहीं टीडीएस ना कट जाए। लेकिन अभी करेंगे डिटेल डिस्कशन। लेकिन जो 30 लाख है उस पे टीडीएस TCS नहीं कलेक्ट करना इस सेलर ने, क्यों नहीं करना? क्योंकि 50 लाख से कम है। इस पे कलेक्ट करना है क्योंकि 50 लाख से ज्यादा है। तो अब एक बार इसको दोबारा से समझते हैं। तो let me take this slowly with you. So let's say this person is selling goods and he is selling goods and services to lot of people. In the preceding year, इन सब की मिला के उसकी टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा होगी। ए को बेचा, बी को बेचा, सी को बेचा, डी को बेचा, इसको मे बी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है।
कमीशन आ रही है इसके पास, इसको गुड्स बेच रहा है, इसको उसने जॉब वर्क पे काम करके दिया है, जॉब वर्क पे काम करके दिया है जिसमें गुड्स प्लस सर्विस है। जॉब वर्क में कई बार little amount of goods can also go. For example मैंने स्टिचिंग ऑफ क्लॉथ का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया, कपड़ा मेरा था, अगले को बोला शर्ट्स बुन के दे दे, अगले ने शर्ट से बुनी तो बटन तो लगाए होंगे ना, धागा भी लगाया होगा, गुड्स भी आ रहे हैं बीच में, तो इसने वो जॉब वर्क करा बी का, बी ने इसको कपड़ा दिया, इसने जॉब वर्क करा, ये जॉब वर्क जो था ये सर्विसेज की डेफिनेशन में आ रहा है, गुड्स भी हैं इसके बीच में, यहां सर्विसेज है, यहां से सिर्फ उसने गुड्स बेचे, यहां पर भी उसने गुड्स बेचे, ये सब कुछ मिला के 10 करोड़ से ज्यादा हो गया इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी। अब हुआ क्या नेक्स्ट ईयर में, जब नेक्स्ट ईयर में उसने गुड्स बेचे, उसने फिर ए बी सी और डी को बेचे, ए को, बी को, सी को और डी को। सी को क्या बेचा था? सर्विसेज, कमीशन थी, मे बी सी डी के लिए वो ऑर्डर लेकर आ रहा है और डी उसको कमीशन दे रहा है। अब उस कमीशन पे डी टीडीएस काटेगा 194 एच में, वो डी काटेगा। वो डी किसकी इनकम पे काट रहा है? हमारा बंदा जो है एक्स, एक्स की इनकम पे काट रहा है, वो टीडीएस का सेक्शन है। इसको ऑब्वियसली आप 206C 1H में नहीं लेंगे क्योंकि ये सर्विस है। सी को उसने गुड्स भेजे, बेचे, गुड्स बेचे 70 लाख के, गुड्स बेचे 70 लाख के, पर पैसा आया 40 lakh, received is 40 lakh. Now the liability to collect TCS is at the time of receipt. अब बेचे 70 लाख के, पैसा आया 40 लाख, इस पे TCS नहीं है क्योंकि पैसा जो रिसीव हुआ that should be more than 50 lakhs. छोटी छोटी बातें दिमाग में डालो। नाउ उसने बी को जॉब वर्क करके दिया। अब जब जॉब वर्क करा उसमें बेसिकली लेबर चार्जेस हैं, इस पे बी टीडीएस काटेगा अंडर 194C, बी काटेगा टीडीएस क्योंकि B is making a payment for works contract और वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट पे 206C 1H नहीं लग रहा है। सिमिलरली ए को सेल करी, ए को सेल करी 150 लाख की और पैसा आ गया 90 लाख। अब इस पे TCS ये कलेक्ट करके जमा करवाएगा। सो दिस इज हाउ कौन सी ट्रांजैक्शन पे टीडीएस एप्लीकेबल है, कौन सी ट्रांजैक्शन पे TCS लग रहा है, ये तो एज एन एक्सपर्ट आप डिसाइड करोगे। मैंने आपको लॉ पढ़ाया। तो यहां क्या लिखा है, कहता है if a seller of goods services not covered being any person whose turnover or gross receipts in the immediately preceding year exceed 10 crore inclusive of GST and goods and services का टोटल लेना है, and of course aggregate value is more than 50 lakhs per buyer, per buyer, obviously per buyer 50 lakhs है, and this is at the time of receipt. TCS का रेट इज 0.1%। अच्छा, अगर बायर ने पैन नंबर नहीं दिया तो हम कहते थे 0.1 का डबल और 5% विच एवर इज हायर, लेकिन वो 5% की जगह इस सेक्शन के लिए रेट हो जाएगा 1%। सो 0.1% का डबल और 1% whichever is higher will be 1%। So 1% लगेगा TCS का रेट अगर बायर ने अपना पैन नंबर नहीं दिया। अब if buyer is liable to deduct TDS under any section then no TCS, मैंने अभी बताया आपको। अब यहां पर गुड्स भी हैं जॉब वर्क में, बटन थे, धागा था, कुछ भी गुड्स की वैल्यू भी थी। और सोचो जॉब वर्क इतना है कि आपने 7 करोड़ का जॉब वर्क करा जिसमें से गुड्स की वैल्यू 70 लाख थी, बटन बटन की वैल्यू 70 लाख थी, बाकी आपकी 6 करोड़ 30 लाख की सर्विसेज की वैल्यू थी। अब इस पे टीडीएस काटें या TCS कलेक्ट करें, ये वाली बात होगी। तो गवर्नमेंट ने बोला जिस ट्रांजैक्शन पे टीडीएस कट रहा है उस पे ये क्लॉज नहीं लगेगा। यानी अगर ये जॉब वर्क में आ रहा है और इस पे 194 सी में बी ने इसका tax काटना है तो ये बी का tax कलेक्ट नहीं करेगा, दोनों काम नहीं होंगे। तो इस पे उसने बड़ी क्लियर बोल दिया, if buyer is liable to deduct TDS under any section then TCS will not be applicable. तो 194 सी दिमाग में रखेंगे। देन जब हम ये 50 लाख की वैल्यू निकाल रहे हैं, पैसा जो आया, remember it also includes GST. हमने बात करी थी कि जीएसटी के अमाउंट पे टीडीएस नहीं कटता है। मैंने कहा था अगर एक सीए ने बिल रेस करा 1 लाख रुपए का और उस पे 18% जीएसटी लगा, 1,18,000 हो गया। कितने पे टीडीएस कट रहा था, 1 लाख पे या 1,18,000 पे? 1 लाख पे। हमने कहा था ना, सीबीडीटी ने क्लैरिफाई करा कि जीएसटी के अमाउंट पे टीडीएस नहीं कटेगा, लॉजिकल बात थी। पर लाओ यहां पर कहता है जी अमाउंट रिसीव पे मैंने बोला TCS लगाना है। अब जब अमाउंट रिसीव पे बोला, अब क्या होता है, सेल करी आपने aggregate amount of let's say 70 lakh और लेट से उस पर 7% जीएसटी लग गया, 77 लाख की आपकी सेल है इंक्लूसिव जीएसटी। अब इसमें से 20 लाख रुपए आ गया। अब कहता कहां अलग अलग करते फिरेंगे यार, इसमें से जीएसटी कितना अलग है और वो कितना अलग है। यहां पर कहता है 50 लाख का जो देखना है will be inclusive of GST and without any adjustment of discounts और सेल रिटर्न्स। लो जी, बड़ी इंटरेस्टिंग बात होगी। कहता बिल में, बिल में 77 लाख पे आपने बाद में जब आपने सेल करी कोई डिस्काउंट नहीं था, आपके पास 20 लाख रुपए आ गया, बाद में आपने उसको डिस्काउंट देके 70 लाख की जगह 68 ले लिया, जीएसटी का भी अमाउंट कम हो गया, डिस्काउंट दे दिया उसको, या इस सेल में से कुछ गुड्स रिटर्न हो गए। जब गुड्स रिटर्न हो गए तो बेटा पैसा तो आया नहीं होगा, तो उसने किस, किस टाइम पे TCS बोला, at the time of receipt. कहता जब रिसीट पे बोल दिया मैंने तो डिस्काउंट क्या एडजस्ट करना।
कहता है यार सुन, अगर मेरे पास यहां पर पूरा पैसा आ गया होता, सपोज मेरे पास 77 लाख आ गया होता, बाद में हमने 68 लाख प्लस 10% कितना हो गया, 74.8 लेना था, तो मैंने उसको वापस किया ना, पर मैंने तो 77 पे TCS कलेक्ट कर लिया होगा, जीएसटी का इंक्लूसिव अमाउंट बोला तूने, 77 पे कलेक्ट कर लिया होगा TCS. तो जब मैंने उसमें से इसको पैसा रिफंड कर दिया, कितना रिफंड कर दिया देखो, 77 माइनस 74.8, मैंने उसको 2.2 रिफंड करा, तो इस पे जो TCS बनता है वो भी तो इसको दूंगा मैं। कहता कोई नहीं देगा तू इसको, तूने TCS मेरे पास जमा करा दिया, इसको 2.2 वापस कर दे, लेकिन जो 2.2 का TCS है वो बाद में जब ये बंदा रिटर्न भरेगा ना तब जाके क्रेडिट ले लेगा, का इस समय एडजस्टमेंट नहीं करना, हम TCS वापस नहीं करने वाले। So he says whatever is the amount received please collect TCS on it. बाद में अगर डिस्काउंट दिया, कुछ पैसा वापस कर दिया, कुछ सेल रिटर्न होगी जिसका पैसा वापस कर दिया, उस पर हम TCS का एडजस्टमेंट नहीं करने देंगे तेरे को। TCS तो मेरे पास रिसीट के समय आ गया, हाँ ये बंदा जिसका tax तूने कलेक्ट करा जब रिटर्न भरेगा उस TCS का क्रेडिट ले लेगा। Government is not saying, government is saying that we are not refunding any money. Now he says TCS is on amount received including advance. लो जी अभी सेल नहीं हुई है, ऑर्डर आया है, पैसा आ गया, कहता है इस पे अब TCS कलेक्ट कर ले, क्योंकि मैंने बोला it is at the time of receipt. So please understand, इस एडवांस पे भी TCS कलेक्ट होगा। Even TDS was the amount of payment, तो अगर एडवांस पेमेंट हो रही है तो टीडीएस का डिडक्ट होता है, तो उसी तरीके से TCS is also collectible when the money is received in advance. Now कहता सेलर कौन नहीं है जो TCS कलेक्ट नहीं करेगा। He says a seller has to be other than a person as the central government may by notification specify, यानी अभी किसी को एक्सक्लूड नहीं करा। Seller could be individual, could be HUF, could be firm, could be company, could be any person whether resident or non-resident. Everybody is covered. हाँ वो कहते हैं बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफिकेशन निकाल के बताएगी किस किस को ये सेक्शन नहीं लग रहा है। उन्होंने आपको अपने आप को पावर दे दिया कि बाद में देखेंगे, कुछ दिक्कतें आएंगी, जिसको आएंगी फिर उसको नोटिफाई कर देंगे भाई ये बंदा TCS नहीं कलेक्ट करेगा। बायर कौन है? कहता है person who purchases the goods. लो जी बेस्ट हो गया। अदर देन, अदर देन क्या बोल रहा है? सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट नहीं आए, एम्बेसी नहीं आए, लोकल अथॉरिटी नहीं आए, ये तीन बंदे तो आए नहीं। फिर person importing goods into India और other person as the central government may specify. चलिए इंपोर्टिंग गुड्स की बात करें। एक seller is selling goods to a buyer.
अब ये सेलर मैंने बोला रेजिडेंट भी हो सकता है, नॉन रेजिडेंट भी हो सकता है, अभी बात करी हमने। अगर ये गुड्स इंपोर्ट कर रहा है और value of goods is more than 50 lakhs, value of goods is more than 50 lakhs, तो इसको हम बोलेंगे भी बायर से तू कलेक्ट कर और हमारे को जमा करा। वो ऐसे तो कोई बंदा इंडिया बेचना बंद कर देगा। तो उन्हें, उसने बोला इंपोर्ट ऑफ गुड्स पे ये क्लॉज नहीं लगाएंगे, यानी इस इंपोर्ट की ट्रांजैक्शन पे 206C 1H नहीं लगेगा। चलो एक बात तो क्लियर होगी, इंपोर्ट ऑफ गुड्स पे नहीं लग रही क्लॉज। दूसरा देखिए, other than goods being exported outside India, यानी अगर एक सेलर है जो बाहर गुड्स भेज रहा है, बेच रहा है, तो अगर उसने 50 लाख से ऊपर की सेल करी तो इसको उसके साथ साथ TCS कलेक्ट करना पड़ता है, सेलिंग प्राइस बढ़ जाएगी, tax लग गया तो सेलिंग प्राइस बढ़ जाएगी। तो बायर जो है हो सकता है वो पाकिस्तान या बांग्लादेश या इंडोनेशिया से खरीद ले, हमारे बेचारे इंडियन एक्सपोर्टर्स मर जाएंगे। तो उन्होंने बोला इस पे भी हम 206C 1H नहीं लगाएंगे। तो प्लीज अंडरस्टैंड, ना इंपोर्ट पे लग रहा है ना एक्सपोर्ट पे लग रहा है। दूसरी बात, गुड्स कवर्ड बाय सबसेक्शन 1 पे नहीं लग रहा है, 1F पे नहीं लग रहा है, 1G पे नहीं लग रहा है। अब इसको थोड़ा सा इलेबोरेट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल क्या बोल रहे हैं हम, goods covered by subsection 1, alcoholic liquor for human consumption, tendu leaves, scrap, forest produce, timber other than forest produce और फॉरेस्ट प्रोड्यूस और anything under forest produce, minerals being coal, lignite and iron ore, उन पे ये सेक्शन नहीं लगेगा। यानी सेलर जब बायर को दे रहा है उस पे 206C 1 में tax कलेक्ट होगा, यहां नहीं होगा। और वहां पर remember for personal consumption exempt था, क्लब्स के लिए एग्जेम्प्ट था, यहां ऐसी कोई एग्जेम्पशन नहीं है, तो ये वहीं जाएगा। फिर मोटर कार पे कहता 1F में होगा। फिर 206C 1G जो है अगर वहां पर tax कलेक्ट हो रहा है तो यहां कलेक्ट नहीं होगा। पहले तो तीन बातें हैं। अब आते हैं मोटर कार पे। मुद्दा क्या आया देखो, बंदा कहता है मैंने, ये है सेलर, सेलर कहता है मैंने बायर को, लेट से मिस्टर ए है, सुन रहे हो ना तुम लोग, मिस्टर ए को एक गाड़ी बेची 15 लाख की। अब इस पे तो 206C 1F पे TCS कलेक्ट हो जाएगा, 10 लाख से ज्यादा। कहता है यही मिस्टर ए आया मेरे से साल में एक और गाड़ी ले गया 5 लाख की, फिर एक और गाड़ी ले गया 8 लाख की, फिर एक और गाड़ी ले गया 8 लाख की, एक और ले गया 8 लाख की। ऐसे करते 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 8 लाख की उसने मेरे से 10 गाड़ियां ले ली और 5 लाख की एक गाड़ी ली थी। हो सकता है मिस्टर ए अपने स्टाफ के लिए गाड़ियां खरीद रहा हो, है ना। तो अब गाड़ी कितनी होगी, 80 प्लस 5, 85 लाख की गाड़ियां खरीद ली, पर कोई भी गाड़ी 10 लाख से ऊपर नहीं है, यानी 206C 1F में तो कट नहीं रहा। पर अब 85 लाख जो हो गया, ये सेलर जो है जिसकी टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है और उसने एक बायर को 85 लाख यानी मोर देन 50 लाख की सेल कर दी, तो क्या two zero six C one H लग जाएगा? इस पे सीबीडीटी ने क्लैरिफाई करा, बिल्कुल लगेगा। कहते जी जो चीज two zero six C one F में नहीं आ रही है वो यहां आ सकती है, जो वहां आ रही है वो नहीं आ सकती। तो ये जो थी, ये वाली गाड़ी जो थी, ये तो वन एफ में ही जाएगी, ये नहीं आएगी यहां पर। लेकिन जो बाकी गाड़ियां हैं अगर उनकी एग्रीगेट वैल्यू पचास लाख से ऊपर हो रही है बेटा, तो अब इस पे TCS two zero six C one H में आ सकता है। So hopefully this chart becomes clear to you. चलो एक बार फटाफट, कोई भी सेलर जिसकी टर्नओवर एग्रीगेट पिछले साल में दस करोड़ से ज्यादा है, इसमें आपने सर्विसेज, गुड्स, जीएसटी सब इंक्लूड करके लेना और सब लोगों को जो बेचा एग्रीगेट लेना, क्योंकि सेलर पे लिमिट लग रही है, जितनों को बेचा सबकी सेलर की टर्नओवर है। उसने फिर अगर एक बार को 50 लाख से ऊपर के गुड्स बेचे, एंड 50 लाख की वैल्यू निकालते समय जीएसटी भी इंक्लूड करना है, डिस्काउंट भी नहीं देना है, सेल रिटर्न को भी एडजस्ट नहीं करना है, और वो 50 लाख जब आपको रिसीव हुआ उस समय point one percent TCS collect करोगे, और अगर उसने पैन नंबर नहीं दिया तो वो वन परसेंट हो जाएगा। हाँ, अगर किसी सेक्शन में बायर को टीडीएस काटना है तो फिर उस क्लॉज पे सेलर TCS कलेक्ट नहीं करेगा। जैसे मैंने बोला जॉब वर्क पे, जॉब वर्क में गुड्स भी जा सकते हैं साहब, और ये section is only on sale of goods, services पे नहीं है। हाँ, इंपोर्ट ऑफ गुड्स पे नहीं है, एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स पे नहीं है। जो गुड्स सब सेक्शन वन में, वन एफ में, वन जी में आ रहे हैं उन पे भी नहीं है। और अगर सेलर कोई ऐसा बंदा है जो गवर्नमेंट ने नोटिफाई करा तो भी नहीं लगेगा। और अगर बायर सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट या एम्बेसी, कॉन्सुलेट वगैरह या लोकल अथॉरिटी है तो भी इस पे tax कलेक्ट नहीं होगा। So sale of goods to the government, the local authority, embassies is not liable for TCS. ये हो गया ओवरऑल व्यू। यही बातें मैंने आपको यहां लिखी हैं। और अब बड़ी इंपॉर्टेंट बात, ये सेक्शन मैंने बताया था इज एप्लीकेबल फ्रॉम वन टेन ट्वेंटी। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि हमें यह पता करना पड़ेगा कि ये पचास लाख का लफड़ा क्या है, ये कैसे देखना है। तो इसके अभी इलस्ट्रेशंस करते हैं। We have be I have given you some illustrations here. आइए पहले इलस्ट्रेशंस देखते हैं। चलो, he says sales to one person, assume buyer to be Mr. X and seller to be X Limited whose turnover is more than 10 crore in the preceding year. ठीक बात होगी। तो सेलर आ गया हमारा X लिमिटेड, बायर आ गया हमारा X। He says preceding previous year में 40 लाख की सेल करी थी, 10 लाख का अमाउंट था वो आया बीस इक्कीस में, 30 लाख का अमाउंट आया इक्कीस बाईस में, सेल कब थी उन्नीस बीस में।
सेल 19-20 में हुई है, पैसा अगले सालों में आ रहा है, तो क्या सेल के समय देखना है या रिसीट के समय देखना है? रिसीट के समय देखना है। अब 20-21 में जब आया नो लाइबिलिटी हुई क्योंकि 50 लाख से ज्यादा नहीं है। अब एक और सेल करी उसने 30 लाख की, ये सेल सपोज हुई, मैं कहता हूं 2020-21 में हुई, तो एक सेल हुई 19-20 में, एक हुई 20-21 में, पर 20-21 का 30 लाख का सेल का पैसा आया 21-22 में। अब 21-22 में उसको 60 लाख रुपए आ गया। अब यहां पर आपको कलेक्ट करना है 0.1% और यहां पर भी इन एक्सेस ऑफ 50 लाख, यानी अगर ये 60 है तो 60 माइनस 50 करके 10 लाख पे कलेक्ट होगा। प्लीज रिमेंबर टीडीएस में अगर हम 194 आई की बात करें, रेंट अगर 2,60,000 होता था, which means it was more than 2,40,000, तो आप 20,000 पे टीडीएस नहीं काटते थे, आप पूरे 260 पे काटते थे। लेकिन यहां पर हमने देखा 7 लाख की लिमिट थी 206C 1G में, और यहां पर आ गई 50 लाख। दोनों में क्या बोला है? इन एक्सेस, 7 लाख के ऊपर जो रेमिट हुआ उस पे, और यहां पर 50 लाख के ऊपर जो आपने कलेक्ट करा उस पे आपने tax कलेक्ट करना है। Now he says computing the threshold limit, the provisions of 206C 1H shall come into effect from 1/10. Okay. The limit of 50 lakhs is given for the financial year. Thus, the limit of 50 lakhs receipt of sales consideration shall be computed from 1/4. ये मैं नहीं बोल रहा हूं बेटा, सीबीडीटी बोल रही है। But liability to collect shall apply only from 1/10. So same rule जो 7 पे लगाया था वो 50 पे लगेगा। फॉर एग्जाम्पल कहता amount collected from 1 April to 30 September 40 lakh है, और amount collected from 1 October to 31 March is 20 lakh. इस पे TCS कलेक्ट तो हो नहीं सकता, पर 50 की लिमिट में ऐड करेंगे तो 40 प्लस 20 60 हो गया, तो इस 20 में से 10 के ऊपर tax कलेक्ट होगा। I think this is clear. ये हो गया केस ए। फिर आते हैं केस बी पर। 55 लाख की अमाउंट कलेक्ट हो गया पहले, 12 हुआ बाद में। अब 55 प्लस 12 इज मोर देन 50, पर 55 जो यहां था 5 पे तो कलेक्ट हो नहीं सकता, होगा तो सिर्फ 12 पे, क्योंकि वो एक दस से पहले था, तो 12 लाख पे कलेक्ट होगा tax. 20 और 25, अब तो ये एग्रीगेट मिला के ही पूरे साल में 50 से कम आया पैसा एक बंदे से, therefore there is no liability to collect TCS. चलिए ना, ये होगी इलस्ट्रेशंस आपके लेवल पे इतनी बहुत हैं। अब सीबीडीटी ने कुछ क्लैरिफिकेशंस दिए। नो आइडियली इंटर लेवल पे शायद ये नहीं इंपॉर्टेंट है, पर मैं एक बार पढ़ा देता हूँ, क्या फर्क पड़ता है ना, दो तीन पॉइंट है, जहां इतनी मेहनत करी थोड़ी सी और कर लेते हैं। अब कुछ मुद्दे आगे बेटा। अब कहते हैं तुमने बोल दिया गुड्स, गुड्स तुमने डिफाइन नहीं करे भाई कौन से गुड्स पे लगना है।
तो एक बंदा कहता है यार मैं शेयर्स बेचता हूं, मैं डिबेंचर्स बेचता हूं, क्या शेयर्स डिबेंचर्स की सेल पे भी लगेगा ये? सीबीडीटी कहते हैं मुद्दा तो अच्छा, हमने भी नहीं सोचा था। फिर उन्होंने क्लैरिफिकेशन दी, transaction in securities and commodities which are traded through recognized stock exchanges or cleared and settled by recognized clearing corporation. Only transactions in securities and commodities which are traded through the stock exchange are excluded. He says if listed and demat shares are transferred through off-market transactions, then provisions of TCS shall apply. तो आप ये समझ के चलो, अगर रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज पे शेयर्स लिस्टेड होते हैं ना, और इसकी बात हम Capital Gains के चैप्टर में और करेंगे, अभी आप दिमाग में डालो कि अगर transaction is on the recognised stock exchange तो उस पर नो TCS है। If transaction is not on recognised stock exchange तो उस पर TCS है। बस अपने दिमाग में दो बातें डाल लो, शेयर्स अगर स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू बिके तो कोई TCS नहीं है, अलग से बिके तो TCS लगेगा। बस अभी के लिए बहुत है। बिजली, इलेक्ट्रिसिटी is electricity goods, और बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में बिल 50-50 लाख से ज्यादा आते हैं बिजली के, तो क्या उस पर भी TCS लगेगा? आप तो he says electricity is held to be goods. However, it is clarified that the provisions of 206C 1H shall not apply to बिजली। चलो बिजली पे 206C 1H नहीं लगेगा। दो बातें होगी, तो क्या क्या हो गया? शेयर्स रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज पे बिके नहीं लगेगा, वैसे बिके लगेगा, लेकिन बिजली पे नहीं लगेगा सेक्शन। Then ये इसको छोड़ दीजिए आप। Payment gateway shall not be required to deduct TDS under 194 और ये हमने बातें ऑलरेडी कर ली हुई हैं। ये तो 194 ओ की बात हो रही है, ये 194 ओ की बात है, सीए फाइनल लेवल का पॉइंट है, आप छोड़ दीजिए इसको। मैंने सीबीडीटी का सर्कुलर सारा दे दिया था। 194 ओ में जो 5 लाख की लिमिट थी फॉर इंडिविजुअल एचयूएफ, याद है, वो भी हमने कहा था अप्रैल से काउंट होगी। इसकी बातें हमने 194 ओ में कर ली हुई हैं, मैंने सर्कुलर की बातें वहां पहले ही करा दी थी आपको। हाँ, अब आते हैं यहां पर। He says ये जो 50 लाख की लिमिट है ये भी आपने फर्स्ट अप्रैल से लेनी है, लेकिन लगेगा tax कलेक्शन का rule only on amount collected after 110। ये बात भी मैंने करा दी अभी एग्जाम्पल में। ये बात आ गई गाड़ी का। अगर 2061 एफ में गाड़ी की सेल आ रही है, 10 लाख से ऊपर है तो वहीं जाएगी, नहीं है तो बाकी एग्रीगेट देखेंगे, 50 लाख से ऊपर हो गई तो फिर वो 1H में आ जाएगा। ये वाली बात यहां लिखी हुई है। No adjustment on account of sale return or discount or indirect taxes including GST is required to be made for collection of tax under 206C1H of the Act since the collection is made with reference to receipt of the amount of sale consideration. ये वाली बात भी मैंने आपको लगा दी है, बता दी है। लास्ट में कहता है यार एयरपोर्ट पे, अब एयरपोर्ट पे ना हवाई जहाज आते हैं फॉरेन एयरलाइंस, और वहां पर उनको पेट्रोल बेचा जाता है। कहता लाखों में जाता, करोड़ों में जाता, कि अब इस पे tax कलेक्ट शुरू कर दे क्योंकि ये भी गुड्स है, पेट्रोल इज गुड्स। तो उन्होंने फिर बोला shall not apply on sale consideration received for fuel supplied to non-resident airlines at airports in India। यानी नॉन रेजिडेंट्स के केस में उसने बोला नहीं लगेगा, अगर रेजिडेंट एयरलाइंस हैं तो उस पर TCS लगेगा। तो जब नॉन रेजिडेंट एयरलाइंस को फ्यूल बेच रहे हो आप तो उस पर tax कलेक्शन नहीं होगा। Now we covered all of 206C। इसको एक बार रिवाइज करो। इस पे क्वेश्चन आज तक एक ही आया, वो मैंने आपको करा दिया। बाकी सारे जो मैंने पॉइंट्स लिखे उनके इलस्ट्रेशंस आपको कराई। So make sure your points are cleared and then we move on to the next topic now. तो बेटा अभी एक बड़ी इंटरेस्टिंग अमेंडमेंट जो आई है, this amendment came in 2020-21, finance act 20 ने कुछ बदला। अब इससे पहले क्या होता था ये बता देता हूं मैं आपको। एक फंड होता है बेटा superannuation fund. Now there is a word called superannuation fund. अब what is superannuation? Superannuation is the retirement age. जैसे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में कई बार 58 इयर्स की रिटायरमेंट एज है, कभी 60 है, एक्सटेंड होकर कई बार 62 भी चली जाती है। उस एज पे रिटायर होने का फंड होता है। यहां पर एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूट करता है और एम्प्लॉय भी कंट्रीब्यूट करता है। अब बहुत सारे फंड्स हैं यार, प्रोविडेंट फंड भी है, ग्रेचुटी फंड भी है, सुपर एनुएशन फंड भी आ गया, 80CCD वाला फंड भी है। अब इनका कंपैरेटिव तो करना ही पड़ेगा ना एक बार, नहीं तो तुम कंफ्यूज हो जाओगे। अब पहले इसको समझ लो, इस फंड में जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करता था अप टिल 2019-20 क्या होता था कि अगर डेढ़ लाख रुपया पर एम्प्लॉय से ज्यादा है तो जितना ज्यादा कंट्रीब्यूशन है वो Salary में ऐड हो जाएगा एज पर 17/2/7। तो 17/2/7 में अगर आपका डेढ़ लाख रुपए से ज्यादा है तो वो आपकी Salary में ऐड हो जाता था। एम्प्लॉय की कंट्रीब्यूशन के लिए उसको डिडक्शन मिल जाती थी 80C। एक बात, जो इंटरेस्ट था, जो इंटरेस्ट होता था वो एग्जेम्प्ट हो जाता था। और जब आपको इन फंड से पैसा सुपर एनुएशन पे आता था, एट सुपर एनुएशन मतलब at retirement on the age of superannuation, जब आप उस उम्र के हो गए, रिटायर हुए, तो उस समय वो एग्जेम्प्ट हो जाता था। हाँ, उससे पहले आप रिटायर हुए बिफोर सुपर एनुएशन तो वो टैक्सेबल होता, अनलेस आपको कोई ऐसे सर्कमस्टांसेस में रिटायरमेंट लेनी पड़ी जो आपके कंट्रोल में था, एम्प्लॉयर की कंपनी बंद हो गई या कोई हादसा हो गया, what ever reason, Not in control, अगर आप उससे पहले रिटायर हुए एंड not in control वाले सर्कमस्टांसेस थे तो एग्जेम्प्ट होता था। ये थी ट्रीटमेंट। अब एक बार before we do any further, I am going to now talk about recognise provident fund, I am going to talk about 80 CCD fund, ये पेंशन फंड है, मैंने आपको बताया हुआ है, and I am going to be talking about gratuity fund. फिर किसकी बात करें, एक और फंड आ गया भाई, सुपर एनुएशन फंड। अब इनकी ट्रीटमेंट क्या है, आपको पता है रिकॉग्नाइज ग्रेचुटी फंड में 12% ऑफ Salary से ज्यादा होगा तो टैक्सेबल होगा, और इंटरेस्ट जो है 9.5% से ज्यादा होगा तो टैक्सेबल होगा। ये हमारे को पता है, ये जाता है अंडर 17(1। 80 सीसीडी में, अच्छा हम बात यहां कर रहे हैं एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन की, है कि नहीं? ये भी किसकी बात हो रही है, एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन की, तो इसको यहीं लिख लेते हैं एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन। ठीक बात। हाँ, जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होता है वो 80C में एलिजिबल होता है, और यहां पर 80CCD में एलिजिबल होता है, और यहां पर एम्प्लॉयर की contribution is added to salary under 17(1), और बाद में जाके आपको कराऊंगा उसकी भी डिडक्शन मिल जाती है 80CCD 2 में एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन की, और 80CCD 1 है एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन की। मत सोचो मत सोचो, कराऊंगा। ग्रेचुटी फंड में एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करता है, वो आपको पता है टैक्सेबल नहीं होता है because due नहीं हुआ, और एम्प्लॉय की कंट्रीब्यूशन होती नहीं है तो उसको कोई भी डिडक्शन 80C to 80U नहीं मिलेगी। सुपर एनुएशन फंड, यहां पर एम्प्लॉय जो कंट्रीब्यूट कर रहा है उसके लिए उसको मिलता है 80C, और एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन मैंने बोला 19-20 तक 1.5 लाख से ऊपर होता था तो टैक्सेबल हो जाता था। अब देखो क्या हुआ, अब कहता है ये लिमिट हटा दी मैंने, ये हटा ही दिया एक्चुअली। अब उसने क्या किया, कहता है ये वाले जो हैं ग्रेचुटी छोड़ दिया, इनको मिलाकर अगर साढ़े ला-, सात लाख से ज्यादा कंट्रीब्यूट करा तो जो एक्स्ट्रा अमाउंट है, एक्स्ट्रा ओवर एंड अबव सात सात lakh will be taxable under 17(2)(7), और ये वाला जो एक्स्ट्रा है इस पे जो इंटरेस्ट आ रहा है that will be taxable under 17(2)(7B। अब कंफ्यूज कर दिया गवर्नमेंट ने हमें, क्यों? उन्होंने ये हटाया नहीं, ये भी टैक्सेबल है, ये भी टैक्सेबल है, और मिला के तीनों पे साढ़े सात लाख की लिमिट भी लगा दी, ये भी कर दिया। अब इसका इंपैक्ट देखते हैं होगा क्या इसके आने से। सबसे पहले मैं पढ़ा रहा हूं 17(2)(7।
He says the amount or the aggregate of amounts of any contribution made, any contribution made to the account of the assessee by the employer in a recognized provident fund, in a scheme referred to in 80CCD 1 and in an approved superannuation fund to the extent it is more than 7.5 lakhs in a previous year will be now income. तीनों पे आ गया, पर इस पे अपनी लिमिट अलग है, ये तो वैसे ही फुली टैक्सेबल था। Okay, the annual accretion by way of interest, dividend or any other amount of similar nature, he says the, the previous year to the balance at the credit of the fund or the scheme referred to in subsection, uh, subclause 7 to the extent it relates to the contribution referred to in that subsection, मतलब on contribution in excess of 7.5 lakhs, यानी जितनी contribution taxable हुई उसके ऊपर which is included in total income under the sub clause in any previous year computed in such manner. So basically इसको simplify करना है ना, we say interest, dividend, etc. on taxable contributions under 17 to 7 will also be taxable. अब ये कॉम्प्लिकेट हो गया, ये क्यों करा ऐसा? चलो क्यों पे आते हैं। पहले एक बार एक छोटा सा एग्जाम्पल लेंगे और इस एग्जाम्पल को देखते हैं कि भाई इससे फर्क क्या पड़ रहा है। तो सिंप्लिसिटी के लिए यहां मैंने क्वेश्चन लिख लिया आप लोगों के लिए। देखो, Mister X working in ABC Limited draws the following amount of emolument from the company. Basic pay इतनी है, कमीशन परसेंटेज और ये फिगर्स इन लैक्स हैं। Employers contribution to recognise provident fund, employers contribution to 80CCD fund, employers contribution to approved superannuation fund और टोटल आ गया। अगर अमेंडमेंट ना आती तो क्या करते, बेसिक पे तो टैक्सेबल होती, कमीशन भी होती। Employers contribution to RPF in excess of 12% of salary. अब Salary में क्या लेना है, बेसिक पे लेनी है, DA which enters and commission as a percentage of sales, RPF वाली बात हो रही है, तो 12% जब आप लगाओगे तो इतना आ जाता था, 12% से ज्यादा। कंट्रीब्यूशन टू 80CCD पूरा टैक्सेबल होता था और ये वाला 1.5 लाख से ज्यादा होता था तो ये टैक्सेबल हो जाता था, तो मेरी इतनी आ जाती थी टैक्सेबल Salary. अब देखो क्या हो गया, ये तो सेम ही रहा, ये भी सेम रहा, ये भी सेम रहा, तभी मैंने तब नहीं कराया, अब करा रहा हूं। अब क्या कहता है, कहता अब ना तीनों जोड़, तीनों कैसे जोड़, कंट्रीब्यूशन टू प्रोविडेंट फंड 10 lakh, contribution to 80CCD fund 7 lakh, so 10 plus 7 plus 10 total हो गया 27। अब इसमें से 7.5 माइनस कर 19.5, ये ले। अब कई बच्चे बोलेंगे सर ये क्या कर रहे हो आप, पहले भी तो टैक्सेबल हो चुका है फिर आ गया इसमें, तो मैं नहीं बोल रहा हूं, ये तो गवर्नमेंट बोल रही है। मेरे हिसाब से अभी इस पे क्लैरिफिकेशन आएगी, पर जब तक नहीं आती ये रहा लॉ। और अब आप देखोगे Salary बढ़ गई और यहां पर डबल टैक्सेशन हो रहा बेटा।
उसी कंट्रीब्यूशन पे आप दो बार कहीं बार tax ले रहे हैं। Is it possible is what I am going to be asking you. Well, here is the law. So अभी के लिए एट your level बस इतना सिंपल सा है, और ये जो एक्स्ट्रा 19.50 है इसके ऊपर जो इंटरेस्ट दिया होगा वो भी ऐड हो जाएगा 17 टू सेवन बी में। तो आप अपना प्रोविडेंट फंड का नॉर्मल कीजिए, एटीसीसीडी नॉर्मल कीजिए, एंड में जाके इन तीनों की कंट्रीब्यूशन ऐड करके साढ़े सात से जितनी ज्यादा बनती है उसको tax लगा दो और उस पर जो इंटरेस्ट आया उसको tax लगा दो। क्लियर होगी बात? Now just to make sure we don't get confused and we are also looking at all aspects of this, मैंने यहां सेकंड पॉइंट में ये अनसॉल्व्ड क्वेश्चन दिए हैं, पर बेटा अनसॉल्व्ड क्वेश्चन हम तब कर सकते हैं जब हमने एटीसीसीडी पूरा कर लिया। तो इसको हम लिख रहे हैं आफ्टर एटीसीसीडी, यानी जब मैं डिडक्शंस करा दूंगा, बाय गॉड प्रॉमिस ये दोबारा कराऊंगा क्योंकि ये तो इंपॉर्टेंट है, but at intermediate level I think this one is simple and good enough कि आपको इतने तक तो आना चाहिए। बाकी जो पार्ट है वो थोड़ा और समझेंगे ताकि अगर बाय चांस कोई एमसीक्यू टेढ़ा आ गया, भाई हाई लेवल का आ गया, वो भी हम सॉल्व कर लेंगे। तो अब हमारा 17 2 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, 4 5 6 7 हो गया, 7 ए हो गया, केवल एक रह गया 17 2 8। Let's now start on that. चलो बड़ा, मैं उम्मीद कर रहा हूं आपने ये क्वेश्चंस कर लिए। अब समझो एक बात, you know there are so many people who are selling assets and there are so many people who are buying assets. अब सोचो, इमेजिन करो तुम अपने दफ्तर में बैठे हो, एक बंदे ने प्रॉपर्टी बेची, वो आ गया तुमसे एडवाइस मांगने, कहता भाई मेरा Capital Gains निकाल दे। तो तुम्हारा दिमाग इमीडिएटली Capital Gains के चैप्टर में जाएगा, वहां से पैसा आएगा ना। दूसरा आया, कहता जी मैंने प्रॉपर्टी खरीदी है। अब प्रॉपर्टी खरीदी है, हम दो बातें सोचेंगे, भाई अगर ये बिजनेस के लिए खरीदी है तो डेप्रिसिएशन सोचते हैं, अगर इसने वैसे खरीदी है तो नॉन डिप्रिसिएबल है। पर 56 टू 10 तो दिमाग में हर बार आएगा, अगर खरीदी है for inadequate stamp duty value. तो अब तुम्हारा दिमाग कौन से एंगल पे जाएगा डिपेंड करेगा कौन सा क्लाइंट आया। पर पेपर में और तैयारी के समय हमें तो दोनों क्लाइंट्स की तैयारी करनी, पता नहीं कौन आ जाए यार, एक को ये थोड़े बोलेंगे हमने पेपर में इस एंगल से तैयारी करी थी। तो मैंने जो ये सिचुएशंस बनाई हैं और बथेरी हैं, there are almost 14 और 15 of them, and once we have done all these, trust me, वो कहते हैं ना सारे दिमाग के खाने खुल जाएंगे। बट मैं फिर दोहरा रहा हूं, I am still repeating it, please please, हाँ प्लीज 56 टू 10 रिवाइज कर लो अच्छी तरह, क्योंकि अभी अगले Lecture से कॉम्प्लिकेट होने वाला है, बड़ा मजा आने वाला है। और मुझे पता है जब चीज मुश्किल होती है तो मजा आना शुरू हो जाता है। I am sure you agree with me. Now let's start again, but of course like we said, कर करके हम उसको आसान करेंगे। Now we say X sells an asset to Y. अच्छा, जब एक्स ने वाई को बेचा, अब एक्स आ गया भाई हमारे पास दफ्तर में, कहता जी बता Capital Gains निकाल। मैंने कहा जी आपने बेचा है इन द ईयर 18-19, तो जी Capital Gains तो 18-19 में निकलेगा। ठीक बात है, तो 18-19 में निकलेगा तो इंडेक्स वगैरह जो भी होगा 18-19 का होगा, हम वो कैलकुलेट करेंगे, पर अभी हम सिर्फ करंट ईयर की कैलकुलेशंस करके बताएंगे। और जब वाई ने प्रॉपर्टी खरीदी है, 14 लाख की खरीदी है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 14 लाख है, एडिक्वेट कंसिडरेशन है, सो 18-19 की एडवाइस होगी एक्स भाई तेरा तेरा Capital Gains टैक्सेबल होगा, वाई भाई तेरे को 56 टू 10 नहीं लगेगा क्योंकि तूने तो बिल्कुल सही दाम पे खरीदी है, नो इनएडिक्वेट। अब वाई ने आगे बेच दी जेड को, इसने कहा बेची 1 4 20, ये आ गया अपना साल। अब हम वाई और जेड के बीच की ट्रांजैक्शन की बात कर रहे हैं, Y is the transferor, Z is the transferee. पहले जेड पे चलते हैं। जेड ने खरीदी है 20 लाख की, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू थी 30, देखा इनएडिक्वेट खरीद ली। अब 20 लाख में अगर मैं डिफरेंस देखूं, the difference between the selling price and stamp duty value, और अभी तो मैं 56 टू 10 की बात कर रहा हूं, 50,000 या 10% 2 लाख, which ever is higher, यानी 2 लाख, यानी एक्चुअल डिफरेंस 10 है, अलाउबल 2 लाख है, तो वो वाला रूल तो फॉलो नहीं होगा। That means 10 lakh rupees will become income of Z in the year 2021 under 56 to 10 and this will be taxable as other sources. ये तो हो गया Z की एडवाइस अगर वो हमारे पास आता है। तो हर ट्रांजैक्शन के दो एंगल है, ट्रांसफरर के हाथ में क्या हो रहा है और ट्रांसफरी के हाथ में। और ट्रांसफरी के हाथ में खासकर हमें ध्यान देना पड़ेगा 56 टू 10 पे, ये डाल रहा हूं दिमाग में। चलो अब Z भूल जाओ, अब इमेजिन करो Y आ गया। Y कहता भाई मेरा Capital Gains निकाल दे। हम कहते हैं कोई ना, चल शुरू करते हैं। तूने क्या बेचा है? तूने बिल्डिंग बेची है, building is a capital asset, ठीक है। आ, सेल करी है, ट्रांसफर है, चलो इज it taxable तो क्रॉस हो गया। बिल्डिंग I am assuming अभी हम बात कर रहे हैं नॉन डिप्रिसिएबल कैपिटल एसेट की, तो सेक्शन 48 के हिसाब से मैंने फॉर्मूला लिख लिया। अब मुझे चाहिए फुल वैल्यू। अब लैंड एंड बिल्डिंग के लिए बेचा उसने 20 लाख का है, पर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 30 है। अब 20 lakhs plus 10% is 22, stamp duty value is 30, therefore 30 lakh लेंगे एज पर सेक्शन 50C, जिसको हम अभी डिटेल में करने वाले हैं। अब now there is no expenditure on transfer, this is the net full value. Now we come to cost of acquisition. और सुनो, जब इंडेक्सेशन आ जाती है ना तो बच्चों को शौक चढ़ जाता है भाई हर बार इंडेक्स करेंगे। मैंने बोला पहले क्या निकालेंगे, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म। अब पीरियड ऑफ होल्डिंग आ रहा है एक पांच अठारह से एक चार बीस। Now this period of holding is less than or equal to 24 months, therefore asset is short term, therefore कोई इंडेक्स नहीं करना। इसकी cost is 14 lakhs, therefore over here this becomes 16 lakhs of short term capital gain. कितना हो गया, 16 lakh short term capital gain. Clear होगी बात सबको? यहां हो गया क्लियर। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में क्या है, अगेन एक्स ने वाई को बेचा, जो एक्स के हाथ में कैपिटल हो गया, वाई फॉर एडिक्वेट है, नॉट कवर्ड है, कहानी खत्म। अब हम आते हैं करंट ईयर में वाई ने जेड को बेचा। अब वाई ने जेड को जब बेचा, किस साल बेचा? सबसे पहले बीस इक्कीस में बेचा। Now the stamp duty value given is 21, cost is 20। तो मैं देख लेता हूं कॉस्ट 20 है प्लस 10%, 22 हो गया, और स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जो है वो 21 आ रही है, यानी विद इन अलाउबल डिफरेंस है, यानी अब मैं यहां 20 लाख ही लूंगा। एक्सपेंडिचर ऑन ट्रांसफर है नहीं, 20 लाख आ गई मेरी नेट फुल वैल्यू। और अब ध्यान देना, पीरियड ऑफ होल्डिंग मेरा है लेस देन और इक्वल टू 24 मंथ्स, तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन एक तो मेरी है, यहां पर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू इतनी बताई है, कॉस्ट उसने 14 लाख बताई है और कहता है 2 लाख पेड फॉर रजिस्ट्रेशन है। ओके, 12 लाख का खरीदा है, 2 लाख रजिस्ट्रेशन के दिए हैं, तो मेरी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितनी होगी, 14 या 16? 16। 14 lakhs for the asset, 2 lakhs for registration in my name. यहां लिखा बेटा ऑन 1/5, अपने नाम रजिस्टर कराया। अब आई बात कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट की, मैंने 30,000 खर्चा था 31/3/20 को, दिस इज 1920 को। शॉर्ट टर्म है, कोई इंडेक्सेशन नहीं है, तो 16 30 माइनस करो, 20 लाख में से 370 becomes short term capital gains in the hands of Y. अब चलते हैं जेड के हाथ। जेड के हाथ में 56 टू 10 लगेगा और वहां डिफरेंस होता है 50,000 और 10% 2 lakhs, whichever is higher. ये 50,000 वाली बात 56 टू 10 में है, 50 सी में नहीं है, तो 2 लाख का फर्क अलाउड है, 2 लाख से कम का फर्क है, therefore nothing is taxable, therefore nothing is taxable, there is no income under 56 to 10. Good people, good people, come on, come on, चलते जाओ चलते जाओ। आइए, एक्स ने वाई को बेचा, अब ये बेचा है 12-13 में, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 14 है, उसने बेचा कॉस्ट 14 लाख का ही बेचा है, रजिस्ट्रेशन तो ऊपर आ रही है, तो ये इनएडिक्वेट नहीं हो जाएगा, ये एडिक्वेट ही रहेगा। तो यहाँ Capital Gains कैलकुलेट करेंगे एक्स के हाथ में, वाई के हाथ में कोई इनकम नहीं है, उसने स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू पे खरीदा है, 14 लाख स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू थी, 14 लाख का खरीदा, 2 लाख ऊपर और लगाए, वो बात अलग है।
Now Y ने Z को बेचा, again that transaction comes, again 21 lakh का बेचा है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 22 है, अब यहां 21 ले लेंगे क्योंकि विद इन द डिफरेंस है, करके देख लो, और इसके हाथ में कुछ भी टैक्सेबल नहीं होगा in the hands of Z। तेज तो नहीं जा रहा मैं, तो पॉज कर सकते हो, but I think it's okay, I think by now we are understanding a part of it, धीरे धीरे आ रहा है। Now 21 lakhs becomes full value. 50C में मैंने 21 प्लस 10% करके देख लिया, अलाउबल के अंदर है इसलिए हम 21 ले लेंगे। आई थिंक इतना तो तुम्हें आ जाएगा, है ना, एक्सपेंडिचर है नहीं। अब पीरियड ऑफ होल्डिंग देखते हैं, पीरियड ऑफ होल्डिंग हो गया लॉन्ग टर्म। अब होएगी बेटा इंडेक्सेशन। अब क्या करना है देखो, Y ने 16 लाख का कॉस्ट है into index for the current year divided by index for 12-13। अब चल के एक बार 12-13 का इंडेक्स देख आते हैं, 200 है भाई, तो क्या मैंने 200 लिया हुआ है? हाँ मैंने 200 लिया हुआ है, और मल्टीप्लाई करके मेरी cost of acquisition, index cost of acquisition आ गई इतनी। अब आते हैं रिपेयर पर, और बड़े ध्यान से समझो। कई बच्चे कहते हैं सर इंडेक्स क्यों कर रहे हो सर इसको, यहां तो फर्क 24 महीने से कम है, फिर इंडेक्स क्यों कर रहे हो? तो बेटा जिस दिन पेमेंट करी वहां से 24 महीने देख रहे हैं या पीरियड ऑफ होल्डिंग देख रहे हैं? और पीरियड ऑफ होल्डिंग कब से आता है? From the date of expenditure और from the date of acquisition? हाँ, from the date of acquisition. तो मैंने क्या बोला, अगर एसेट लॉन्ग टर्म है, बोलो मेरे साथ, अगर एसेट लॉन्ग टर्म, बोल नहीं रहे हो तुम, <laughs> अगर एसेट लॉन्ग टर्म है then the cost of acquisition and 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 the cost of improvement will both be index. तो एक बात जहन में डालो कि ऐसा कोई केस नहीं होगा ना कि एक्विजिशन की कॉस्ट इंडेक्स हुई और इंप्रूवमेंट की नहीं हुई, ऐसा नहीं हो सकता। या तो दोनों इंडेक्स होंगी या दोनों में से एक भी नहीं होगी। होगी क्लियर बात? तो अब यहां देखो ये 31/3/20 है, यानी 19-20 का इंडेक्स आएगा यहां पर और यहां आएगा 20-21 का। ये आ गया इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट और ये आ गया मेरा लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस। क्या आ गया मेरा? Long term capital loss. I hope यहां तक क्लियर हो गया। Now what we are going to do, we are going to open the notes. अब नोट्स में आपके पास जब हम आगे चल रहे हैं, so once we once we do this chapter, दे देखो जब हम आगे चलते हैं, यहां तक हम पढ़ चुके हैं, क्वेश्चंस आपको यहां पर अंडरलाइन होते दिख रहे होंगे। अब आगे आता है वर्ड डीम्ड फुल वैल्यू। मैं आ गया डीम्ड फुल वैल्यू पे। सबसे पहले जो हम करने जा रहे हैं इस 50C। अब 50C के लिए मैं ऑलरेडी आपको काफी करा चुका हूं। तो 50C क्या कहता है, while computing the capital gains in the hand in the case of land और बिल्डिंग और both, the full value of consideration will be agreed consideration और स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू। अब इस स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू को क्या क्या बोलते हैं, देखो कलेक्टर रेट भी बोलते हैं, सर्कल रेट भी बोलते हैं। मार्क करते जाओ, collector rate, circle rate, stamp duty value. It is the value fixed by the local authority for payment of stamp duty या transfer fees, whichever is higher. However, if the stamp duty value does not exceed 105%, now Finance Act 18 ने इसको 105 करा था, हालांकि अब फाइनेंस एक्ट 20 ने उसको 110% कर दिया। Of the agreed consideration, 50C will not be applicable. Stamp duty value is the value as per municipal records fixed by authorities for the payment of stamp duty to the government. और यहां हम लिख सकते हैं ट्रांसफर फीस। अच्छा, very important, 50C does not apply to assets held as stock in trade. इसका क्या मतलब हुआ? अब सोचो सोचो, if you are selling a building which is your capital asset, यानी आपकी इन्वेस्टमेंट है, गवर्नमेंट ने चोरी पकड़ ली। चोरी कैसे पकड़ी? जो बेच रहा है और जो खरीद रहा है। मैं कहता हूं स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है 50 लाख की और सेलिंग प्राइस आपने जो दिखाई है वो 20 लाख है। अब देखो कैसे चोरी पकड़ी। बेचने वाला भी खुश था कि भाई मैं तो दिखाऊंगा 20 लाख की मेरी सेलिंग प्राइस है, कॉस्ट मेरी थी 18 लाख। एक सिंपल सवाल ले रहा हूं। ये कह रहा था जी 2 लाख का प्रॉफिट दिखाऊंगा, ये बड़ा खुश है। ये कहता जी मैं भी खुश हूं, मैं स्टैंप ड्यूटी जो पे करूंगा वो 20 लाख पे पे करूंगा। बताई हुई ये सारी बातें आपको। लेकिन गवर्नमेंट ने क्या किया, इसको बोला इतना खुश मत हो बेटा, यहां तो मैं 50 लाख लेके तेरा प्रॉफिट निकालूंगा, मैंने इंट्रोड्यूस कर दिया 50 सी, और इसको बोला भाई खुश मत हो, तेरे को मैं 50 लाख पे लूंगा पहले तो stamp duty value transfer fees, और तेरे हाथ में 50 माइनस 20 30 लाख रुपया इनकम बना दूंगा। तो अगर आप नोट करो 30 लाख रुपए इसके हाथ में भी tax लगा रहा है और इसके हाथ में भी, तो सच सच बोलो क्या ये डबल टैक्सेशन हो गया? हाँ जी, इज इट डबल टैक्सेशन? झूठ ना। डबल टैक्सेशन क्या होता है? एक ही इनकम पे एक ही पर्सन को दो बार tax लगना, और वो हो नहीं सकता। ये तो दो अलग अलग पर्सन है, दोनों को नोटी होने के लिए दोनों को पेनल्टी, डंडा पड़ रहा है। तेरे हाथ में भी 30 लाख रुपए tax लगूंगा, तेरे हाथ में भी, सीधे हो जाओ। इससे कम के तो तुम बेचते नहीं, क्योंकि मार्केट वैल्यू आमतौर पे ज्यादा ही होती है। अच्छा एक बात है, एक बार ना मेरे पास क्लाइंट आए, हुआ क्या, मार्केट में वैल्यू सच्ची मुच्ची गिर गई थी, यानी मार्केट की जो वैल्यू थी वो सच्ची मुच्ची में 20 लाख आ गई थी।
अब, अब तो सर सच्ची मुच्ची में 20 लाख रुपए मिल रहे हैं, हाँ है ना। अगर मार्केट वैल्यू 120 होती तो मुझे भी पता है, आपको भी पता है, ये लोग बेच तो 120 की रहे हैं, दिखा पहले 20 रहे थे, अब देखो 50 ही करेंगे। सही बात है, 50 ही करेंगे, क्योंकि क्यों फालतू में ब्लैक मनी क्रिएट करना, जब तुम्हें 50 लाख पे tax लग ही रहा है, यहां पर भी लग रहा है, यहां पर भी लग रहा है, तो तुम 20 लाख क्यों दिखाओगे, तुम 50 ही होगे। तो अनरिटन रूल हो गया हमारे देश में, भाई जब भी प्रॉपर्टी बिकती है चेक से आएगा कलेक्टर रेट वाला, बाकी आएगा कैश में, ब्लैक मनी कम हो गया। बट अगर मैं कहूं 120 का नहीं 20 का ही बिक रहा है तो, तो आएगा ही 20, 50 कहां से आ जाएगा जब बिकी 20 का रहा है। क्या अभी भी, एंड आई रिपीट अगेन, क्या अभी भी मुझे यहां 50 सी में और यहां 56 टू 10 में 50 के लिए tax लगेगा? द आंसर इज बड़ा बड़ा हां, बिल्कुल लगेगा। और ये तो बहुत गलत बात है, है ना। जब 120 के लिए तुम्हें 50 पे लग रहा था तब गलत ना लगी किसी को, अब 20 के लिए 50 पे लग रहा तो गलत लग रही है। चलो बात भी सही है, गलत तो है ही है। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने तुम्हें रोने का मौका दिया। अब वो रोने का मौका क्या है समझा रहा हूं ना। He says first of all 50C is applicable to land and building. And बेटा जब मैं चार्ट्स में और नोट्स में शिफ्ट करता हूं ना, आदत डालो ना। स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू सपोज हमने जो ली 50 लाख है और सेलिंग प्राइस मैं कहता हूं 20 लाख है और मार्केट वैल्यू हम कह रहे हैं 120 है, तो तुमने यहां पर 50 लाख ले लिया फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन। ठीक बात होगी। अब वो कहता है where stamp duty value is more than market value, where stamp duty value is more than market value. अच्छा, मैं कहता हूं स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 50 है, market value is 20, then the assessee may challenge the stamp duty value. मैंने बोला रोने का मौका। देखो लॉ कितना अच्छा है, उसको पता है जब तुम ज्यादा पे बेच रहे हो वो tax सिर्फ 50 पे लगा रहा है क्योंकि वो तुम्हें पकड़ नहीं सकता, लेकिन जब कम पे हो रहा है कहता चल यार नाजायज नहीं करनी चाहिए, चलो अच्छे, क्योंकि while you are trying to catch the naughty people, कोई बेचारा जेन्युइन बंदा ना ना मर जाए। मैं बताया मेरे क्लाइंट आए थे, उन्होंने जेन्युइनली सस्ते पे बेची क्योंकि उस समय मार्केट में रेट ही नहीं था, मार्केट का रेट गिर गया, स्टैम्प ड्यूटी वाली तो गवर्नमेंट ने फिक्स कर रखी है, वो तो वहीं की वहीं थी। तो उन्होंने कहा सर क्या करें, तो ये करना है। अब दो रास्ते हैं, एक तो बेटा बीइंग एन इंडियन हमारे पास एक पैदाइशी हक होता है, fundamental right of challenging anything that is wrong happening to me in the court of law. High court में I can give a leave petition, written petition होती है, एक अर्जी देते हैं सर मेरी सुनवाई कीजिए प्लीज। अगर हाई कोर्ट को लगता है ये मामला उनके लेवल का है तो वो एडमिट कर लेते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। सो अब सपोज करो तुमने कोर्ट में चैलेंज कर दिया भाई ये जो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू गलत है, इसको आप चेक कीजिए। अब कोर्ट अलग है और असेसिंग ऑफिसर अलग है, वो इनकम tax एक्ट में। अब असेसिंग ऑफिसर क्या करे बेचारा, उसको ना एक्ट में टाइम दिया हुआ है कि आपकी असेसमेंट वो इतने ही दिन में कंप्लीट कर सकता है, वरना वो कर ही नहीं सकता। अब कोर्ट का तो तुम्हें पता है दस पंद्रह साल तो लगेंगे, नहीं मतलब चलो चार पांच साल तो लगेंगे ही लगेंगे। तो अब असेसिंग ऑफिसर दुविधा में आ गया, कहता है यार क्या करूं, कोर्ट ने ऑर्डर जब तक देना है तब तक तो इसका असेसमेंट कंप्लीट करने का वक्त खत्म हो जाएगा। तो उनको एक्ट ने बोला एक काम करो, आप ना असेसमेंट कर दो Capital Gains, यानी आप लो full value of consideration is equal to fifty lakhs और आप tax निकाल के रख लो, अभी मांगना नहीं ना, इस केस में मांगना नहीं इससे tax जब तक कोर्ट का ऑर्डर नहीं आएगा। और जब कोर्ट का ऑर्डर आया, सपोज कोर्ट ने बोला कि स्टैंप ड्यूटी वैल्यू पचास लाख गलत है भाई, ये तो पच्चीस है, आपने बीस सोची थी, पच्चीस है, तो अब एओ को अपना ऑर्डर ठीक करना पड़ेगा, पच्चीस लेके tax निकाल के अब ये असली tax आपसे रिकवर कर सकते। ये सारा सीए फाइनल में पढ़ेंगे, इंटरमीडिएट में नहीं है, पर आपको पता होना चाहिए कोर्ट जा सकता है वो। अच्छा, एक आसान तरीका, आप एओ को बोले असेसिंग ऑफिसर साहब देखो तहसीलदार ने तो स्टैम्प ड्यूटी बनाई हुई है, उसको तो स्टैम्प ड्यूटी मिल रही है, आप मेरे पे इनकम tax ना लगाएं, ऐसा कीजिए आपके पास भी सब डिविजनल मैजिस्ट्रेट है, वैल्यूएशन ऑफिसर बोलते हैं उनको, उनको रेफर कर दीजिए ना, आपको पावर दिया हुआ एक्ट में, please refer the calculation और the checking of the value of the stamp duty value fixed by the tehsildar to your own valuation officer, उसको बोलिए चेक करें मार्केट में इतनी वैल्यू है या नहीं है। तो अब आपने एओ को बोला कि भाई आप प्लीज इसको चेक कराएं। अब एओ दो प्रकार के होते हैं, एक दमदार एओ कहता हाँ भाई बात तो तेरी ठीक है, मुझे भी पता मार्केट में कम है, तो एक काम करते हैं चल वैल्यूएशन ऑफिसर को रेफर कर देते हैं। दूसरा कहता भाई सुन मेरी यार नौकरी वैसी खतरे में, मैं तो यार पचास लाख लेके ना, मैं तो पचास लाख लेके तेरे को ऑर्डर पास कर रहा हूँ, तो एक काम कर तेरे को अगर ये ठीक नहीं लगता ना इसके आगे हायर अपील में चले जा, C I T appeal, I T A T, high court, supreme court, वहां चला जा। अच्छा AO does not make a reference, तो वो तो वैल्यूएशन लेके जो स्टैम्प ड्यूटी चल रही है अपना tax निकालेगा, आपके हाथ में ऑर्डर थमा देगा, बोलेगा अच्छा tax दे, तुम बोलोगे ओके मैं अपील में जा रहा हूं, और वो अपील का प्रोसीजर ऑब्वियसली फाइनल लेवल पे है, क्यों तंग करूं तुम्हें अभी, तुम्हें पता होना चाहिए अपील में जा सकते हैं। अब अगर एओ ने रेफरेंस कर दिया वैल्यूएशन ऑफिसर को, now the AO has made a reference to the valuation officer. अब वैल्यूएशन ऑफिसर ने क्या किया, जब वैल्यूएशन करी या सब डिविजनल मैजिस्ट्रेट ने क्या किया, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जो निकाली वो पचपन लाख निकाल दी। ले जी लेने के देने पड़ गए, मैंने तो कहा था कम कर, उसने तो ज्यादा कर दी। अब इनकम tax कहता है लेकिन सुनो घबरा मत, तेरे को 50 लाख से ऊपर पे tax नहीं लगेगा। तो if the valuation officer fixes the value more than the stamp duty value, then the value will be taken as the stamp duty value. But if he fixes the value less, suppose ये 25 दिखाता है तो ऑब्वियसली आप 25 लोगे, और सपोज ये 15 दिखा देता, अरे जब तुम खुद ही 20 दिखा रहे हो, उसने 15 कर दी तो एओ तो 20 तो लेगा ही लेगा यार। तो अगर वैल्यू उसने कम करी तो कितनी लेगा ये तो देखो फैक्ट पे डिपेंड करेगा। पर अब हम दिमाग में लॉ डालते हैं, बताइए, if the stamp duty value, if the stamp duty value is less than the market value but more than the selling price, stamp duty value is less than the market value but more than the selling price, तो आप 50 सी लगाइए अगर 10% से ज्यादा का फर्क है, उस पर अभी क्वेश्चन करेंगे। लेकिन अगर stamp duty value is more than the market value then you can challenge it in the court. अगर कोर्ट गए तो एओ अपना फुल वैल्यू ले लेगा स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू और ऑर्डर पास कर देगा, लेकिन आपसे tax रिकवर नहीं करेगा। जब कोर्ट का ऑर्डर आएगा तो उसको अपना ऑर्डर रिवाइज करना ही पड़ेगा एंड वो प्रोसीजर फाइनल में। अगर आपने एओ को बोला, अब एओ के पास दो रास्ते हैं, या तो वो रेफर ही नहीं करेगा, कहेगा भाई मैंने ऑर्डर पास कर दिया, आप उसके बाद अपील्स में जा सकते हैं। अगर एओ ने रेफर कर दिया और वैल्यूएशन ऑफिसर ने जो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू दी वो असली स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू से ज्यादा दे दी, घबराओ मत, वो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू से ज्यादा नहीं ले सकता है। और अगर उसने कम दी फिर हम देखेंगे फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस से कैसे लेना है। ओके, अब एक काम करते हैं, नोट्स से इसको एक बार पढ़ लेते हैं। सो फ्रॉम द नोट्स छोटे छोटे इलस्ट्रेशंस कर रहे हैं। And you know ideally ideally वैसे तो मैंने इस बार कोशिश करी है सारे नोट्स के साथ साथ चार्ट्स देने के लिए, मतलब जहां मेरे को लगता है यहां पर समरी पहले चार्ट के दी और उसके बाद नोट्स दिए, वो दिए हुए। Capital Gains में क्या है कि वो सारे ऑलरेडी नोट्स में मैंने काफी समराइज फॉर्म में दिए हुए, तो therefore the charts have been kept separate. Now यहां पर आप लिख सकते हैं refer to chart if you want, but सारा कुछ यहां पर भी मिलेगा। For example, discuss the treatment in the following cases. The assessee agrees to sell the property for 25 lakhs. The value adopted for stamp duty is 35. तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन कितना होगा बेटा? 35. The assessee agrees to sell the property for 25 lakhs. The value adopted for stamp duty is 15. So full value of cost is 25 lakhs. The assessee agrees to sell property for 25 lakhs. The value adopted is 35. The assessee contests that the stamp duty value is more than the current market value of the property. The matter is referred to the valuation officer and the value determined is 36 lakhs. तो आपको पता है 35 से ऊपर नहीं जाएगा। बाकी सारा है, अगर 27 उसने डिटरमिन करी होती so then the full value of consideration will be 27. अगर वो 23 करता तो हम कह सकते थे कि 25 होती, क्योंकि जो तुमने खुद दिखाई उससे कम थोड़े एओ असेस कर देगा। देन बेटा Sometimes you are selling property on power of attorney. अब पावर ऑफ अटॉर्नी पे जब आप बेचते हो तो बेसिकली रजिस्ट्रेशन नहीं होती है, नो रजिस्ट्रेशन। और अगर रजिस्ट्रेशन नहीं होती है तो buyer does not pay stamp duty. तो एक सवाल उठ गया था कि अगर बायर ने स्टैंप ड्यूटी ही नहीं पे करी तो क्या हम फिर भी स्टैंप ड्यूटी वैल्यू लेंगे? तो इनकम tax ने बोला भाई वो पे करे ना करे, बायर के नाम रजिस्टर हो ना हो, हम तो नहीं कह रहे स्टैंप ड्यूटी लेनी है, स्टैंप ड्यूटी वैल्यू को फुल वैल्यू मान ले। तो पावर ऑफ अटॉर्नी ट्रांजैक्शंस में भी 50C लगेगा। So the assessee agrees to sell his property on a power of attorney for 25 lakhs. The property is not to be registered in the name of the transferee. The market value is 1.20 crore. The value adopted for stamp duty is 35 lakhs on the date of transfer. Is 50C applicable? Oh yes. Full value कितना होगा? Stamp duty. ठीक हो गया बात। अब यहीं पर ही आपको रेफरेंस टू वैल्यूएशन ऑफिसर की बात मैंने बता दी है, सारी बात लिखी हुई है, और यहीं पर ही वो वाला डायग्राम भी डाल दिया ताकि आपको बारी बारी इधर उधर ना जाना पड़े। एक छोटा सा इलस्ट्रेशन आपके लिए डाल दिया यहां पर, आप इसको प्लीज पढ़ लीजिए, कर लीजिए। नाउ दो इंपॉर्टेंट बातें आ गई। इंपॉर्टेंट बातें क्या आ गई देखो। अब अगर आप बिल्डर हैं, so let's say you are selling a capital asset, तो as an assessee let's say आप अपना कैपिटल एसेट बेच रहे हैं और ये बंदा अपना कैपिटल एसेट खरीद रहा है। रिमेंबर 56 टू 10 सिर्फ कैपिटल एसेट पे लगता है। अब इसका मतलब क्या हुआ, अगर जो बंदा बेच रहा है वो कैपिटल एसेट बेच रहा है, लेकिन जो खरीद रहा है उसके लिए ये स्टॉक इन ट्रेड है। We say stamp duty value is 50 lakhs, selling price is equal to let's say 40 lakhs. अब बात समझो, इसके हाथ में 50C लगेगा, यानी फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आप लेंगे 50 लाख। पर इसका अगर स्टॉक इन ट्रेड है तो इसको 56 टू 10 नहीं लगेगा, यानी इसकी कॉस्ट ऑफ स्टॉक 40 ही आएगी। पर कल को जब ये बेचेगा, कल को जब ये सेल करेगा, यहां पर सपोज उस दिन सेलिंग वाले दिन स्टैंप ड्यूटी वैल्यू होगी 60 की और इसने सेलिंग प्राइस सेलिंग प्राइस दिखा दी लेट से 50 की, तो ये बिल्डर जो थे ये हर बार बच रहे थे, यहां से 50 लेके वो आप देखो स्टैंप ड्यूटी वैल्यू के चक्कर में नहीं आया, लेकिन उन्होंने 43 CA इंट्रोड्यूस कर दिया। 43 CA वही काम करता है Land and building held stock in trade के लिए जो काम 50 सी करता है for land and building held as a capital asset, यानी बिल्डर जब सेलिंग प्राइस उसकी यहां आएगी 60 आ जाएगी, लेकिन 56 टू 10 स्टॉक इन ट्रेड की परचेज पे नहीं लगता। चलो दोबारा शुरू करते हैं। जो बंदा बेच रहा है, अगर कैपिटल एसेट बेच रहा है उसको 50 सी लग रहा है, जो बंदा बेच रहा है अगर स्टॉक इन ट्रेड बेच रहा है तो उसको 43 सी ए लग रहा है, which basically says the same thing, selling price plus 10% check कर लो और उसके हिसाब से यहां पर आप फुल वैल्यू को स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लोगे। यानी बेचने वाला कैपिटल एसेट बेच रहा है या स्टॉक इन ट्रेड बेच रहा है, दोनों पकड़े गए। लेकिन जो खरीदार है, अगर तो बेटा आपका कैपिटल एसेट है तो उसने डिफरेंस पे इमीडिएटली वहीं tax लगा दिया। अगर आपका कैपिटल एसेट नहीं है, स्टॉक इन ट्रेड है, तो 56 टू 10 स्टॉक इन ट्रेड पे नहीं लगता, यानी आपके हाथ में कोई भी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज नहीं होगी और 40 लाख रुपया कॉस्ट बन जाएगी। लेकिन जब आप बेचोगे इस दिन बिकॉज ऑफ 43 सी ए आपको 60 लाख रुपया सेलिंग प्राइस लेना पड़ेगा, तो अल्टीमेटली वो जो आप छुपाने की कोशिश कर रहे थे वो यहां पकड़ा गया। इसको थोड़ा सा ऑब्वियसली डिटेल में करेंगे। So now we say 43 CA, property held as stock in trade, and of course this is only applicable to land and building again, which was not covered by the provisions of 50C or 56 to 10. However, a new section similar to 50C has been introduced in the head business and profession to bring transaction of stock, being of course land and building, within the ambit of the rules. 43CA is only applicable to land and building. Sale value to be considered for computing business income will be stamp duty or agreed consideration, whichever is higher. But यहां पर भी वही है, if stamp duty value does not exceed 110%, 50C will not be applicable. But अभी भी remember 56 to 10 is not applicable to stock and trade. अभी correlation करेंगे, दो मिनट दीजिए ना। अब हुआ क्या, अब सोचो एक ट्रांजैक्शन हो रही है, लेट्स से ऑन 1/11/2020 एग्रीमेंट हो गया। मैंने तुम्हें बताया हुआ है एग्रीमेंट भी होता है, एग्रीमेंट टू सेल। अच्छा, इस दिन स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जो था वो 100 लाख था और सेलिंग प्राइस भी आपने ईमानदारी से गुड पीपल के यहाँ 100 लाख फिक्स कर दी। ये हो गया मेरा सेलर, ये हो गया मेरा बायर, दोनों खुश हैं, इन्होंने लॉ नहीं तोड़ा है, सेलर भी खुश है, इसने भी लॉ नहीं तोड़ा है। हुआ क्या, 3 महीने बाद जब बैलेंस पैसा दिया गया, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल साइन हुआ, लेट्स से मैं डेट रैंडम ले रहा हूं, let's say on first of February 21, इस दिन क्या हुआ, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू इन्होंने बढ़ा के 120 लाख कर दी और सेलिंग प्राइस होगी तुम्हारी 100।
<laughs> देखो 50 सी हो, 43 सी ए हो, ये सेलर के हाथ में लग रहे हैं 50 सी, 43 सी ए, बायर के हाथ में लग रहा है 56 टू 10, और लैंड एंड बिल्डिंग के लिए ये सारे सेक्शन स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू की बात कर रहे हैं, पर आज तक अभी ये बात नहीं करी भी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कौन सी दिन की, क्योंकि वो भी तो बदल सकती है। तो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लेते हैं on the date of registration. Stamp duty value कौन सी दिन की लेते हैं? On the date of registration. Now assuming this is the date of registration, अब इस दिन स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 120 है। अब ये दोनों, ये दोनों कहते हैं ये क्या लफड़ा है यार, हमने तो ईमानदारी से करा था, अब क्या 20 लाख पे एक्स्ट्रा tax पड़ जाएगा। कहने को तो तुम्हें लगता है 20 लाख है, 20 लाख के ऊपर 20% लगा ले 4 लाख रुपए tax ले जाओगे, ये तो गलत बात है। नो, गवर्नमेंट कहती है ठीक है तुम्हारी बात भी सही है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ये तो गलत हो रहा है। एक काम करो, प्रूव कर दो कि तुम्हारी एग्रीमेंट इस दिन हुई थी, प्रूव कर दो, बिकॉज अगर तुम्हारी एग्रीमेंट इस दिन हुई है तो हम मान लेंगे कि तुमने ईमानदारी से इस दिन कार्य करा और हम यही वाली स्टैम्प ड्यूटी लेंगे। ये दोनों खुश हो गए, कहते अच्छा प्रूव कैसे करेंगे। इन्होंने एग्रीमेंट ला के रख दी, कहते जी ये देखो डेट, कहते देखो स्टैम्प पेपर भी उसी दिन का है। गवर्नमेंट कहती सुन, ये ना ये जो माहौल है ना हमारा ही है, हमें सब पता क्या चल रहा है। स्टैम्प पेपर तो तुमने उस दिन के खरीद के भी रखे हो सकते हैं, तुम्हें पता था स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू आज 100 रुपए है, तुम्हें अंदर की खबर हो सकती है कि बढ़ने वाली है, तुम्हें कोई जानता होगा गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का, तुमने स्टैम्प पेपर खरीद लिया, तुम अपना tax बचा रहे हो ना, ये ये प्रूफ नहीं हुआ, ये तो मैनिपुलेटेड हो सकता है। कहता जी ये देखो रसीद है कैश की, मैंने कैश लिया था। गवर्नमेंट कहती सुन यार, रसीद तो तू बैक डेट में भी काट सकता है, कोई ऐसा प्रूफ दे जो चेंज नहीं कर सकता तू, जो तेरे हाथ में ही नहीं है। कहते अच्छा जी आप ही बता दो। कहते मुझे ना ये जो एडवांस तेरे पास यहाँ आया था एग्रीमेंट के समय, मेरे को दिखा, तेरे पास एडवांस तो आया ही होगा, वो एडवांस तेरे पास बाय अकाउंट पे ही चेक आया होना चाहिए, अकाउंट पे ही चेक या ड्राफ्ट या bank entries, electronic clearing system, NEFT, RTGS, traceable transaction से आया जो बदली नहीं जा सकते, तो तो मैं मानूंगा कि तेरा इस दिन एग्रीमेंट हुआ और स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू इस दिन की लेंगे। अगर तेरा ये एडवांस किसी और मोड से आया तो मैं नहीं मानूंगा और मैं इसी दिन की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लूंगा। इन तीनों सेक्शंस के लिए यही वाली बात होएगी। सो, उसका उसका इफेक्ट देखते हैं, पहले लॉ समझ लें। Taking into consideration the possible time gap between the date of agreement and the date of registration, the stamp duty value may be taken as on the date of agreement instead of the date of registration if The date of agreement fixing the amount of consideration for the transfer of immovable property and the date of registration are not the same, provided at least a part of the consideration has been paid by account pay check, draft, ECS or other prescribed modes on or before the date of the agreement. तो अकाउंट पे चेक है बेटा, धीरे धीरे बिजनेस सेट करूंगा, तुम लोग सुन रहे हो ना मेरी बात, उस समय तुम्हें क्रॉस चेक बताऊंगा, सेल्फ चेक, बेरर चेक, और ये पेमेंट मोड्स की बात करेंगे बिजनेस हेड में, वहां पर इसका रेफरेंस दोबारा दूंगा, बट अभी के लिए समझ लो अकाउंट पे ही चेक है, क्रॉस चेक नहीं है, सेल्फ चेक नहीं है, बेरर चेक नहीं है, अकाउंट पे ही चेक है। और आपने लॉ में पढ़ा भी होगा, पर मैं अभी डिटेल में कराऊंगा। एनईएफटी, आरटीजीएस बैंकिंग के थ्रू आया। तो इस is for all the three sections if date of agreement and date of registration are different and some part of the payment has been received on or before the date of agreement and the payment is by account pay check, draft, ECS or any other prescribed mode, then stamp duty value will be as on the date of agreement, else it will be as on the date of registration. ये सारी बातें कर ली, 50 C, 56 to 10, 43 CA, 10% variation की भी होगी। अब हम क्या करने जा रहे हैं, पहले तो आप लोग इसको रिवाइज करोगे अच्छी तरह और 56 टू 10 दोबारा करोगे, फिर हम इन सिचुएशंस में एक्स लिमिटेड और मिस्टर बी के दोनों के हाथ में चेक करेंगे, when these are held as stock in trade, when these are held as investment. तो कोशिश करो एक बार इसको करो, पेंसिल से, पेन से मत करना, फिर अगला वीडियो प्ले करोगे तो इसको हम डिटेल में कैलकुलेट करेंगे। Okay, so it's time to start looking at these conceptual questions. I am assuming आपने एक बार इनको पढ़ा जरूर होगा। What are we trying to understand from this? We are trying to understand the complete treatment in the hands of the transferor and the transferee. और हमने ये देखना है कि 50C क्या है, 56 टू 10 क्या है, 43 CA कब लग रहा है, पूरे सारी सिचुएशंस जितनी पॉसिबल है सारी कर लेंगे तो दिमाग में ना वो ब्रिज बन जाते हैं। If we leave the law incomplete, मैंने बोल दिया कि 56 टू 10 स्टॉक एंड ट्रेड पे नहीं लगता है, 50C स्टॉक एंड ट्रेड पे नहीं लगता है, 43 CA स्टॉक एंड ट्रेड पे लगता है। अब चलो तुमने एब्जॉर्ब तो कर लिया पर वो पूरी तरह क्लैरिटी नहीं आई, इसको करके पूरी तरह क्लैरिटी लाने की हम कोशिश करेंगे। आइए, now we say X Limited sells the land as an investment on the 1st of May for 100 lakhs to Mr. B, who buys as an investment. Discuss the treatment in the hands of X Limited and Mr. B. Stamp duty value is 108 lakhs. Now, Mr. X Limited is the transferor और वो इन्वेस्टमेंट बेच रहे हैं, तो मुझे एप्लीकेबिलिटी देखनी है 50C की। मिस्टर बी खरीद रहे हैं लैंड फॉर इनएडिक्वेट, मुझे एप्लीकेबिलिटी देखनी है 56 टू 10 की। अब दोनों में क्या देखना मैंने, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 100 है, 108 है और आप बेच 100 कर रहे हैं। Now in 50C we say selling price and stamp duty value 100 and 108। इसका 10% कर लूंगा तो ये 110 बनता है, which means because the difference of 8 is within the allowable difference of 10, therefore we say इसका full value of consideration हम 100 लेंगे। जब 56 to 10 में जाते हैं बेटा, we say actual difference, अगर मैं इसको दूसरे तरीके से लिखूं, actual difference is equal to 8, allowable difference अगर मैं देखूं is equal to 50,000 और 10% of selling price which is 10 lakhs, whichever is higher, which is equal to 10 lakhs. Therefore, because the actual difference is within the allowable difference, we say no income. Ab now we've understood what to do from the angle of both the people involved in the transaction. अगर यही मैं बोलूं 112 है, अब हम बोलेंगे actual difference, actual difference is equal to 12 and 50C में allowable difference is equal to 10. Therefore, full value of consideration यहां आ जाएगा 12 लाख। उसी तरीके से एक्चुअल डिफरेंस 12 है, अलाउबल डिफरेंस 50,000 और 10 लाख, whichever is higher 10 lakhs होगा। Therefore we say, therefore we say 12 minus या in fact 112 minus 100, that is 12 lakhs is income from other sources. ये आ जाएगा 56 to 10 में, अंडर 56 to 10। चलो, which means B के लिए भी कैपिटल एसेट है, X लिमिटेड के लिए भी कैपिटल एसेट है। Now, would your answer to example 1 be different if the land was held as stock in trade by X limited but a capital asset by B? यानी इसका स्टॉक है और इसका कैपिटल एसेट है। ओके, अब चलते हैं आगे। अगर कैपिटल एसेट है B का, सो B के हाथ में the treatment will remain the same, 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 मतलब ऊपर जो हमने करा वही रहेगा दोनों में, 108, 112। X लिमिटेड में क्या बदलेगा? Now X लिमिटेड के लिए the section applicable will now be 43 CA, और वहां भी वही बात लिखी है जो 50C में लिखी है, which means what? Which means अगर 108 है तो we will say selling price will be 100 because the difference of 8 lakhs is within the allowable difference of 10 lakhs. हाँ, अगर 112 है तो हम बोलेंगे यहां पर सेलिंग प्राइस 112 लेंगे as per 43 CA because the actual difference of 12 lakhs is more than the allowable difference of 10. Now, What would be your answer to example 1 if the land was held as stock in trade by X Limited and Mr. B? चलो इसका भी स्टॉक हो गया, इनका भी स्टॉक हो गया, तो स्टॉक हो गया, स्टैम्प ड्यूटी 108 है तो इसके हाथ में तो 100 आया। Now let's come to Mister B. अब मिस्टर बी के लिए बेटा सबसे पहले 56 to 10 is not applicable, यानी इसको देखना ही नहीं है। और इनकी cost of stock will be the money paid or payable which is 100। तो ये हो गया purchase price of stock which is money paid और पेबल, जब हम इसकी बिजनेस एंड प्रोफेशन की इनकम निकालेंगे। Now if the stamp duty value is 112, हमें पता है एक्स लिमिटेड के हाथ में this is 112 as per 43 CA। यहां पर 56 टू 10 रिसिपिएंट के हाथ में is not applicable to stock और उसकी कॉस्ट यहां भी 100 होगी। तो अब आप नोट करोगे यहां पर 43 CA लग रहा है, यहां नहीं लग रहा है। 43 CA does not apply to cost, it applies to selling price in case of business and profession. So हमने ये भी कर लिया। हाँ, इसका इफेक्ट क्या होगा कल को? कल को अगर मिस्टर बी ने इसको 112 का सेल कर दिया तो आप देख रहे हो इसके हाथ में भी वो 12 लाख टैक्सेबल हो जाएगा। तो इफ वी एनालाइज इट, जो डिफरेंस ऑफ 12 लाख है, अगर तो वो कैपिटल एसेट है दोनों के हाथ में, तो इसके हाथ में ट्रांसफरर के हाथ में 50C से टैक्सेबल हो रहा है at the moment of transfer. जिस मोमेंट ट्रांसफर हुआ उसी मोमेंट आपने ट्रांसफरर को भी 12 लाख पे टैक्स लगा दिया और ट्रांसफरी को भी। लेकिन स्टॉक इन ट्रेड में आप ट्रांसफरर को तो उसी समय टैक्स लगा रहे हो, लेकिन ट्रांसफरी को आप तब लगा रहे हो जब वो बेच रहा है, अगर उसका स्टॉक इन ट्रेड है तो। Okay, now it should start becoming simpler. आप कहते हैं what would be your answer to example 1 if the land was held as investment, यानी कैपिटल एसेट, और इसका स्टॉक, मैंने सारे पॉसिबल परमुटेशन कॉम्बिनेशन लगा दिए। यहां पर अब लगेगा 50C, full value of consideration is equal to 100, यहां लगेगा 50C and full value of consideration is equal to 112। इसका स्टॉक इन ट्रेड है, यहां पर भी 100 आएगा, यहां पर भी 100 आएगा। There is no difference because 56 to 10 is not applicable to stock in trade. Now beta, last one. What would be your answer if land was rural agricultural land held as investment by X Limited and investment for Mr. B? Now we're talking about rural agricultural land. Rural agricultural land in the hands of the transferor, we say no capital gains, no capital gains. Why? Because, because exempted capital asset, capital asset under section 214। अब आते हैं रेसिपेंट के हाथ में। 56 टू 10 में क्या लिखा था? If you receive a capital asset, if you buy a capital asset, now is not applicable again because rural agricultural land is not capital asset. तो आपने ये समझा कि रूरल एग्रीकल्चर लैंड पे Capital Gains होगा नहीं। क्यों नहीं होगा? क्योंकि वो कैपिटल एसेट नहीं है और in the hands of the transferee 56 to 10 नहीं लगेगा। एक छोटी सी बात और कर लेते हैं, जहां इतना करा वहां ये करते हैं कि इसके लिए अगर स्टॉक इन ट्रेड था, अगर इसने बेचा और इसके लिए कैपिटल एसेट है। अब please remember, rural agriculture land अगर स्टॉक इन ट्रेड है तो Exemption नहीं है। Exemption कब है? जब वो कैपिटल एसेट है। If it is stock in trade तो वो बिजनेस की रिसीट में आएगा, लेकिन 56 to 10 is not going to be applicable to rural agricultural land because rural agricultural land is an exempted capital asset and 56 to 10 only is applicable to capital asset. तो मैंने बोला यहां पर हम इसको अगर बात कर लें एज सिचुएशन 7, भाई हम बात कर रहे हैं स्टैंप ड्यूटी वैल्यू इज 112, तो यहां पर स्टॉक इन ट्रेड है 43 सी ए लग के 112 आ जाएगा, इसके हाथ में नहीं लगेगा। सो ये हो गया एक केस। अभी हम सिचुएशन 8 और ले लेते हैं, देखो जितनी मर्जी बनाई जाओ। इसका स्टॉक है, इसका भी स्टॉक इन ट्रेड हो गया, कौन सा? Rural agriculture land. Now if it is stock in trade वो Capital Gains में आ ही नहीं रहा है, Capital Gains में नहीं आ रहा है तो कैपिटल एसेट की Exemption नहीं है। तो यहां पर अगेन स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू मैं लेता हूं 112, तो 43 सी ए के हिसाब से 112। And in case over here अब कॉस्ट जो आएगी will be 100 because money paid और पेबल है, और 56 टू 10 तो लगता नहीं है because this is only applicable to capital asset, और आपने जो खरीदा वो स्टॉक है, तो वहां पर आपका कॉस्ट आ जाएगा 100। Now I want you to understand what is happening. First of all, rural agriculture land के बारे में icai अभी धीरे धीरे पूछना शुरू कर चुके हैं। 56 टू 10 सिंपली बात करो, रेसिपेंट को लगता है जब उसने क्या करा, उसको एसेट गिफ्ट आया या उसने खरीदा for inadequate consideration, and we are talking about a capital asset. जो चीज कैपिटल एसेट की डेफिनेशन में नहीं आ रही है वो 56 टू 10 में भी नहीं आएगी। तो अगर आपका स्टॉक इन ट्रेड है तो वो तो कैपिटल एसेट ही नहीं है, जब कैपिटल एसेट ही नहीं है तो वो तो स्टॉक है ही है। तो बिजनेस हेड में रूरल एग्रीकल्चर लैंड के ऊपर Exemption नहीं है, Capital Gains हेड में रूरल एग्रीकल्चर लैंड पे Exemption है। So I would want you to go through these situations once more and see if you understood this clearly.
तो बेटा now we are looking at 1401 से पहले एसेट अगर हम खरीदते हैं तो ये बात हमें पता है that we could take the cost paid before 1401 और the word is fair market value as on 1401। अब ये फेयर मार्केट वैल्यू बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है बेटा। फेयर मार्केट वैल्यू एक बहुत डिबेटेबल टर्म है, खासकर लैंड एंड बिल्डिंग के केस में। अब सोचिए, आपने जो बिल्डिंग बनाई, आप कल को बोलें जी हमने तो थ्री मन, तीन मंजिला बिल्डिंग बनाई, हमारा लैंड प्राइम एरिया में है, हमारी तो मार्केट वैल्यू बहुत ही साथ वाले घर की कम थी क्योंकि वो तो टूटा हुआ घर था, हमारा तो बड़ा नया कंस्ट्रक्शन था, इसलिए मार्केट वैल्यू ज्यादा होगी। अब आप समझ रहे हैं, जितनी मार्केट वैल्यू ज्यादा होगी उतनी कॉस्ट बढ़ेगी, जितनी कॉस्ट बढ़ेगी प्रॉफिट कम होगा। So people were manipulating the market value. अब मार्केट वैल्यू डिटरमिन करना एक डिबेटेबल सी टर्म तो है, वो भी 2001 की, आप सोचिए 20 साल हो गए। लेकिन लैंड और बिल्डिंग के लिए आपको पता है सबको कि एक non debatable, non debatable stamp duty value मिलता है। अब स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू हम सबको पता है मार्केट वैल्यू से कम होता है, पर सेलिंग के समय भी तो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लेते हैं, मार्केट वैल्यू की तो बात नहीं होती फिफ्टी सी में। उसी तरीके से अब उन्होंने क्या कर दिया, कहते हैं लैंड एंड बिल्डिंग के लिए, लैंड एंड बिल्डिंग के लिए, लैंड एंड बिल्डिंग के लिए आप जो कॉस्ट लेंगे वो तो लेंगे फेयर मार्केट वैल्यू, पर ये fair market value stamp duty value जो उस दिन थी उससे ज्यादा नहीं हो सकती है। अब क्या मतलब हो गया, एक बंदे ने 1401 को कॉस्ट दिखाया हुआ है 1 करोड़ का, फेयर मार्केट वैल्यू डिटरमिन करी 2.5 करोड़ की, लेकिन स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 110 करोड़ की है। लो जी, अब आप क्या कर सकते हैं, पहले आप ये ले सकते थे विच एवर इज हायर. आपको एक जो इंजीनियर होते हैं, जो ऑथराइज वैल्यूअर्स होते हैं, उनको एक सर्टिफिकेट लगाना पड़ता था, वो पूरा वैल्यूएशन ऑथराइज होते हैं, वो, वो वैल्यूएशन सर्टिफिकेट लग जाता था तो आप 2.5 करोड़ का फेयर मार्केट वैल्यू क्लेम कर सकते थे। अब नहीं कर सकते, अब आपका फेयर मार्केट वैल्यू इससे ज्यादा नहीं हो सकता। हाँ, अगर फेयर मार्केट वैल्यू ही आपका 106 आ रहा है तो आप फेयर मार्केट वैल्यू लीजिए, 110 फिर भी नहीं लेने देगा आपको, वो वैल्यूएशन भी चेक करेगा, भाई अगर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू से कम था तो कम लूंगा मैं। अच्छा, एक बहुत अच्छी बात है, ये रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट नहीं आएगा। This will not be with retrospective effect, this will only be for transfers on और आफ्टर 1/4/2020। पुराने वाले जो हो गए उनको डरने की जरूरत नहीं, उनके केस नहीं खोले जाएंगे, don't worry, this is only for people from here onward. तो हमने क्या सीखा, and this is only for land and building. Market value can not exceed the stamp duty value as on 1401। अब ये मेमोरेंडम होता है, कई बार पढ़ लेना चाहिए, ये फाइनेंस मिनिस्टर बताते हैं हमें at the time of amendment उन्होंने क्यों लाया, पढ़ लेते हैं। The existing provisions of section 55 of the Act provide that for computation of capital gains, an assessee shall be allowed the deduction for cost of acquisition and cost of improvement if any. However, for computing capital gains in respect of asset acquired before 1401, they have been allowed the option to take the market value or the actual cost of acquisition. It is proposed to rationalize the provision by inserting all of this, that for land and building, the fair market value shall not exceed the stamp duty value. बस उन्होंने इतना बताया, रीजन भी नहीं दिया, वो रीजन हमें पता है क्योंकि लोग मैनिपुलेट कर रहे थे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है, ये पेपर में पक्का आएगी, ध्यान से रहना। Now first of all we need to understand what is liquidation and what are we talking about. अब मेरा कार्य आपको लिक्विडेशन कराना तो है नहीं, आपको पता है कंपनी जब बंद होने वाली होती है तो लिक्विडेशन में जाती है, पर यह नहीं कि आज लिक्विडेशन शुरू हुई तो आज ही खत्म हो जाएगी। लिक्विडेटर अपॉइंट होएगा, वो कंपनी के एसेट्स को लिक्विडेट करेगा, फिर वो पेमेंट्स करेगा, पहले गवर्नमेंट ड्यूज जाएंगे, फिर प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स जाएंगे, फिर डिबेंचर होल्डर्स, फिर प्रेफरेंशियल होल्डर्स। ये पूरा एक प्रोसीजर आपने वहां पढ़ा, मैं वो नहीं करा रहा, मैं तो ये करा रहा हूं कि अगर लिक्विडेटर ने एसेट बेचा तो क्या इनकम tax लगेगा, और एसेट बेचने के बाद शेयर होल्डर्स को जो पैसा दिया क्या उनके हाथ में भी टैक्सेबल होगा। Now to understand this let us take a small example, a simple example. We say a company has let's say investments, जो डिस्ट्रीब्यूशन है, मतलब उन्होंने सारा बेच के प्रेफरेंशियल डेट्स वगैरह सब कुछ कर दिया, अब सिर्फ पेमेंट जा रही है टू शेयर होल्डर्स। ठीक होगी बात। नाउ उनके पास इन्वेस्टमेंट्स पड़ी हैं, 50 लाख की बुक वैल्यू है, मार्केट में 200 की है और कैश पड़ा है 100 का। Now there have they have two options. First option, ये इसको सेल करेंगे for let's say 200 market value है, और फिर इनके पास कैश आ जाएगा प्लस 100, 300 का कैश हो जाएगा, ये वो शेयर होल्डर्स को दे देंगे। समझ गए बात को? अब ऐसे में क्या होगा, कंपनी ने जब बेचा तो कंपनी को फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन लेना पड़ जाएगा 200 minus cost of acquisition. Suppose करो शॉर्ट टर्म है तो उनको इतने पे Capital Gains tax भी लगेगा, तो उसके लिए भी जब Capital Gains tax लगेगा तो माइनस tax करके जो बचेगा सिर्फ वही डिस्ट्रीब्यूट कर पाओगे शेयर होल्डर्स को। क्लियर है बात? बट गवर्नमेंट ने क्या बोला, गवर्नमेंट ने बोला इसको सेल मत करो, डोंट सेल इट. आप एक काम करो, ये इन्वेस्टमेंट्स हैं, जैसे हो सकता है ये इन्वेस्टमेंट लैंड है, हो सकता है ये शेयर्स हैं, हो सकता है ये ज्वेलरी, गोल्ड, कुछ भी है, आप इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दो इन काइंड, यानी मार्केट में मत बेचो, आप शेयर होल्डर को दे दो ज्वेलरी, लैंड का हिस्सा दे दो, प्रोपोर्शनेट शेयर्स दे दो, तो हम आपको Capital Gains नहीं लगाएंगे।
विच मीन्स ये कैश जो tax के फॉर्म में जाना था ये बच जाएगा और शेयर होल्डर्स को ज्यादा हिस्सा मिलेगा। Now to be able to understand this we open exempted transfers. मैंने कहा था बाद में कराऊंगा। सबसे पहला है distribution of assets in kind at the time of liquidation of a company. Any distribution of assets in kind by a company in liquidation, obviously to its shareholders, is an exempted transfer in the hands of the company. तो यहां पर मैंने आपको एग्जाम्पल दे दिया, पर एग्जाम्पल यहां पर मैंने आपको समझा दिया, इज वेरी सिंपल। अब क्या होगा, ये वाला Capital Gains नहीं लगेगा, यानी शेयर होल्डर्स को बेसिकली 200 लाख का वैल्यू ऑफ एसेट्स डिक्लेयर हुआ as, as in lieu of the shares. अब इनकम tax कहता है there is a section 222C। हम अदर सोर्सेज में जाएंगे ना बेटा, वहां पर हम बात करेंगे डिविडेंड एंड डीम्ड डिविडेंड। अब दो मिनट बात सुनो, डिविडेंड का ट्रीटमेंट क्या है आज की डेट में। हमें पता है डिविडेंड जो है अब शेयर होल्डर के हाथ में टैक्सेबल हो रहा है, and this happened from previous year 2021। 2021 से पहले कंपनी पे करती थी कॉर्पोरेट डिविडेंड tax और शेयर होल्डर के हाथ में अगर वो नॉन रेजिडेंट है तो 1034 में फुली एग्जेम्प्ट होता था, अगर वो रेजिडेंट है तो 10 लाख तक एग्जेम्प्ट था और उसके ऊपर was taxable under section 115 BBDA at the rate of 10%. ये तब था, this is before 2020-21, but 1/4/20 के बाद कंपनी को कोई कॉर्पोरेट डिविडेंड tax पे नहीं करना है। अब शेयर होल्डर के हाथ में ये फुली टैक्सेबल है as income from other sources. ठीक बात होगी। Now what is dividend? Dividend आपको सिखाया गया, एक होता है फाइनल डिविडेंड, एक होता है इंटरिम डिविडेंड। बेसिकली फाइनल हो या इंटरिम हो ये डिक्लेयर किया जाता है, एजीएम में डिक्लेयर होता है, आपके balance sheet, profit and loss account will be put forward to the shareholders, उसमें प्रॉफिटेबिलिटी है, डिसीजन लिया जाएगा भाई इतने परसेंट प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होगा, तो वो डिविडेंड डिक्लेयर हो जाता है। समझ में आ गई बात। Now there is a section 222E, there sorry 2 subsection 22 का A B C D and E. कई बार कंपनी स्मार्ट होती है और कंपनी डायरेक्टली डिविडेंड डिक्लेयर नहीं करती है, इनडायरेक्टली प्रॉफिट्स शेयर होल्डर तक पहुंचा देती है। कंपनीज एक्ट में ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है डीम्ड डिविडेंड का, ये केवल इनकम tax में है, समथिंग कॉल्ड डीम्ड, मान लो कि ये डिविडेंड है। हम ये सारी बातें अदर सोर्सेज में करेंगे, अभी ये वाला कर रहे हैं 222C। क्या कहता है ये? कहता है अगर लिक्विडेशन पे कंपनी ने शेयर होल्डर को कोई भी एसेट्स डिस्ट्रीब्यूट करे, अगर लिक्विडेशन पे कंपनी ने शेयर होल्डर्स को कोई भी एसेट डिस्ट्रीब्यूट करे, then that distribution to the extent of accumulated profits.
एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट जितने हैं ये हो गए प्रॉफिट्स, यानी रिजर्व्स हो गए, सरप्लस हो गए। एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट सपोज करो यहां पर मेरे पास थे 150 लाख के। अब क्या कहती है ये? कहती है कंपनी ने डिस्ट्रीब्यूट करा कितना, पहले तो अमाउंट ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन निकालते हैं। वो कहते हैं हमने जी 50 प्लस 100, 150 के एसेट डिस्ट्रीब्यूट करे, रिजर्व राइट ऑफ कर दिए। हम कहते हैं इनकम tax में ये 50 की चीज मार्केट में तो 200 की है, तो value of distribution is the market value plus the value of cash, 300 is the distribution. समझ गए बात को? सो डिस्ट्रीब्यूशन कितनी हुई? Value, market value of assets plus the amount of cash. अब up to the amount of accumulated profits 150 तक इसको डीम्ड डिविडेंड माना जाएगा, और जो भी एक्स्ट्रा गया है, जो भी एक्स्ट्रा गया है that is towards towards full value of consideration of the shares. क्योंकि लिक्विडेशन में बेटा जो शेयर होल्डर है वो अपने शेयर्स के राइट खत्म कर रहा है, क्योंकि शेयर्स ही खत्म हो रहे हैं, he is giving up the right. जब शेयर्स खत्म हो रहे हैं, he is giving up the right, इसको ट्रांसफर मान लिया गया। 46(2 करेंगे हम कि शेयर होल्डर में, क्योंकि अभी जो मैंने करवाया पहले समझ लो क्या कर रहे हैं। ये है 46(1, ये कंपनी के हाथ में एग्जेम्प्ट कर रहा है। क्या एग्जेम्प्ट कर रहा है? डिस्ट्रीब्यूशन इन काइंड। अब शेयर होल्डर के हाथ में चल रहे हैं, कहता है शेयर होल्डर को भी तो मिला। जैसे फॉर एग्जाम्पल ले लेते हैं, चलिए आइए let's take an example. Example से ज्यादा अच्छी तरह समझ में आएगा। टॉपिक ये फाइनल का है, इंटरमीडिएट में केवल इसलिए करा रहा हूं क्योंकि icai ने अब कुछ भी पूछना शुरू करा है और ये मॉड्यूल में दिया हुआ है। So I think for the I think for the last 2 3 4 years मैंने नहीं पढ़ाया, क्योंकि एक टाइम आया था जब ca का पेपर का लेवल बहुत गिर गया था। ऐसा लग रहा था कि मैं बच्चों को क्यों तंग करूं इतने हाई लेवल की बातों के। मैंने बहुत पढ़ाया, आई थिंक शुरू से लेके from the day I started teaching intermediate मैंने 10-12 साल पढ़ाया, पर कभी आया ही नहीं पेपर में। फिर CA PE2 आया, उसमें तो पेपर ऐसे बच्चों वाले आ रहे थे, मैंने ना मुश्किल मुश्किल टॉपिक्स अपने पढ़ाने के उसमें से बाहर कर दिए, क्योंकि बच्चों ने कहना शुरू कर सर आप तो बहुत तंग कर रहे हो हमें। फिर सडनली 2018 में ऐसे लेवल बढ़ा और अब तो मजा आ रहा पढ़ा के भी और पढ़ के भी। तो मैं वापस अपने सारे जो मेरे को लगता है ये बच्चों को इंटर में आना चाहिए वो सारे टॉपिक्स करा रहा हूँ, कुछ नहीं छोड़ेंगे, कुछ मुश्किल तो है ही नहीं, है ना। Now in the hands of the share holder क्या होगा बेटा, हम एग्जाम्पल ले रहे हैं कि ये मिस्टर एक्स है, इसके पास 10% शेयर है and receive proportional share of investments and cash. उसने ये शेयर्स खरीदे थे 8 लाख रुपए के और उसके पास held for 10 months before liquidation, यानी इसके हाथ में इसको रिसीव क्या हो रहा है, पहले तो इसको देखें रिसीव क्या हो रहा है। टोटल डिस्ट्रीब्यूशन 300 है, इसका 10% ले लेते हैं, यानी इन्वेस्टमेंट्स का दो सौ का बीस और कैश का दस, टोटल तीस लाख रुपया मिला उसको। इसमें से अप टिल डेढ़ lakh, one, one hundred and fifty lakhs, यानी इसका टेन परसेंट लूंगा पंद्रह लाख, तो डीम्ड डिविडेंड है जो इसके हाथ में अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगा। This is taxable under other sources. जो बैलेंस बच गया is full value of consideration for shares minus cost of acquisition which is equal to eight lakhs. तो seven lakhs becomes his short term capital gain, क्योंकि ये टेन मंथ्स है। तो आपने क्या सीखा यहां पर? सीखा शेयर होल्डर के हाथ में जो मिला उसमें से ये कट क्यों गया, दोबारा करते हैं, फिर से करते हैं, हाँ अब करेंगे। ये जो मिला proportionate to the shares, two hundred value, two hundred is the market value, cash की वैल्यू ली, टोटल डिस्ट्रीब्यूशन उसका टेन परसेंट मिला इसको, लेकिन total distribution to the extent of accumulated profits, वो कहता है जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट्स हो रहा है वो तो डिविडेंड है, उसको अदर सोर्सेज में लेके जाएंगे, वो शेयर्स की फुल वैल्यू नहीं मानी जाएगी, जो बचा उसको फुल वैल्यू मानेंगे और उसमें से कॉस्ट माइनस करेंगे। और अब ये बातें लिखी हैं फोर्टी सिक्स टू में। अच्छा, फिर दिक्कत आ गई कि कल को ये इन्वेस्टमेंट्स जो हैं ये वो बेच देता है आगे शेयर होल्डर, इनकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगी? कहता जो मार्केट वैल्यू यहां ले ली that will be cost of acquisition, और पीरियड ऑफ होल्डिंग यहां से शुरू होगा जब से तेरे पास इन्वेस्टमेंट्स आई। हाँ, ये हो गया एक बार रीडिंग। अब आते हैं हम इसको आराम से पढ़ेंगे, मुझे पता है मुश्किल है हल्का सा। It says in the hands of the company. सबसे पहले अ, अगर काइंड में आपने शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट करा, where the company in liquidation transfers the assets as such to the shareholders, in such a case there will be no capital gains liability in the hands of the company, as the transfer of assets is in kind to the shareholders at the time of liquidation, which is an exempted transfer in the hands of the company. चलो एक बात तो होगी। Where the company first sells the assets and then transfers the cash, in such a situation the company shall be liable to pay capital gains. दोनों बातें करा दी। आ जाओ, in the hands of the shareholder. What does the shareholder transfer? forty-six two levies tax on deemed transfer. क्योंकि जब हम बात करते हैं रिलिंक्विशमेंट ऑफ एन एसेट, अब तुम थोड़े बड़े हो रहे हो, सुनो, रिलिंक्विशमेंट ऑफ एन एसेट और extinguishment of a right therein में एसेट का एग्जिस्टेंस में होना जरूरी है। जब कंपनी लिक्विडेट होगी तो एसेट ही खत्म हो गया <laughs> और जब एसेट ही खत्म हो गया तो मैं रिलिंक्विश कैसे कर सकता हूं? तो मुद्दा आ गया, कहते जी जब एसेट ही नहीं है how can the shareholder relinquish it? तो इस जज ने बोला भाई सुन, एसेट होना हो इसको डीम्ड ट्रांसफर मान, फोर्टी सिक्स टू में लिखा है tax लगेगा। तो इनका जब फंस जाते हैं ना ये क्या कर देते हैं, deemed. So forty six two is a deemed transfer. जैसे दो डीम्ड ट्रांसफर हो गए, एक फोर्टी फाइव वन ए था, इंश्योरेंस ने पैसा दिया, वहां पर भी ट्रांसफर नहीं था, कहता मान ले, और एक 46 टू आ गया। तो अगर कल को आपसे पूछे व्हाट आर डीम्ड ट्रांसफर्स, ये रहे डीम्ड ट्रांसफर। ठीक बात, फिर से बोल रहा हूं, डीम्ड ट्रांसफर क्यों है? क्योंकि for even relinquishing your right in an asset, the asset must continue to exist. यहां तो एसेट ही खत्म हो गया क्योंकि कंपनी लिक्विडेट होगी तो शेयर कैसे रहेंगे, तो उन्होंने बोल दिया डीम्ड ट्रांसफर मानो। And it can be said that the shareholder has transferred the right in the shares held by it in the company at the time of receipt. The amount received to the extent treated as deemed dividend will be now यहां पर exempt in the hands up to 10 lakhs and in excess taxable at 10% is for dividend declared in 2019-20 and received in 2021. अब इसको छोड़ दो, ये हम करेंगे जब अदर सोर्सेज करेंगे, अभी इसको भूल जाओ, रखो मेरे पे भरोसा। यहां लिखोगे from 1/4/20 fully taxable in the hands of the shareholder as income from other sources, और यहां हम लिख सकते हैं shareholder can be a resident as well as a non resident. चलो ये होगी बात। फिर the balance received will be treated as full value, तो मैंने फॉर्मूला दे दिया अमाउंट रिसीवेबल, यहां लिखा है कैश और market value of the asset received, market value less amount deemed as dividend, ये लिख लेंगे to the extent of accumulated and final में ना एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स में क्या क्या आता है उसी पे हम आधा पौना घंटा लगाएंगे, पर ये इंटर लेवल है, इंटर लेवल पे जितना पढ़ाया मैं उससे हल्का सा ज्यादा ही पढ़ा रहा हूं। तो आपको एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट दिया होगा, बेसिकली फ्री रिजर्व्स होंगे ये, free reserves. Then full value of consideration होगा A minus B minus cost of acquisition, और ये लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म होगा। Now at the time of subsequent transfer by the shareholder of the asset received, the sale cost of acquisition is the fair market value of the asset on the date of distribution, जो वो हमने करा हुआ है। Period of holding is from the date of receipt of such assets. Now यहां पर मैंने आपको इलस्ट्रेशंस दी हुई हैं एक्सप्लेनिंग द सेम कॉन्सेप्ट। इसको मैं चाहूंगा आप लोग खुद पढ़ो, बड़ी डिटेल में वही बातें एक्सप्लेन करी हुई हैं जो मैंने अभी आपको कराई। देखो सर तो क्वेश्चन कराई देंगे, उसमें तो दो मिनट लगेंगे, है कि नहीं, पर ये सारा आंसर दिया हुआ है, कोई नई बात नहीं कर रहा हूं, खुद करो इनको, डू इट योरसेल्फ, ठीक है। ये इलस्ट्रेशंस कर लो तो आपको ये कॉन्सेप्ट पूरी तरह क्लियर हो जाएगा।
इसमें एक वाला, ये वाला जो है मैं क्यों कराऊंगा, क्योंकि इसमें एक छोटा सा नया पॉइंट है। आते हैं, For example, R Private Limited went into liquidation on 1/6 in the current year. The company was seized and possessed of the following funds prior to the distribution of the assets to the shareholders. Share capital 5 lakh का है, रिजर्व्स हैं 3 लाख के। There are 5 shareholders, each of whom received 260 from liquidation in full settlement. The shareholders desire to invest the resultant element of capital gains in long-term specified assets defined under 54 EC. You are required to examine various issues and advise the shareholders about their liability to income tax, assuming shares were bought by all the shareholders on 15th July for 1 lakh. अब एक शेयरहोल्डर को क्या मिला है? Each of whom received 260, एक एक को 260 मिला। अमाउंट डीम्ड एज डिविडेंड कितना है? अब उसके पास 3 लाख के रिजर्व्स थे। अगर मैं टोटल डिस्ट्रीब्यूशन देखूं, इसको अगर हम दूसरे तरीके से करें, 260 इंटू 5, टोटल डिस्ट्रीब्यूशन 13 लाख की है, उसमें से 3 लाख जो है वो डीम्ड डिविडेंड है और बाकी प्रॉफिट फॉर शेयर्स दिया है। और अगर डीम्ड डिविडेंड 3 लाख का है, शेयर होल्डर 5 है, डिवाइड करूंगा तो 60,000 डीम्ड डिविडेंड आ गया, ये अदर सोर्सेज में जाएगा। ठीक है जी, 2 लाख रुपए फुल वैल्यू आ गई। अब ये जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है उसको आप इंडेक्स कर देंगे, ये आ गया Capital Gains. लेकिन अब जो पॉइंट आया 54 EC जब हम पढ़ते हैं उसमें लिखा है if on the transfer of land and building, if on the transfer of land and building, आप अगर उसको इन्वेस्ट करते हो इन बॉन्ड्स ऑफ एनएचएआई और आरईसी तो आपको Exemption मिलती है। 54 EE में भी लिखा है if on the transfer. Now सबसे पहली बात, बॉन्ड्स ऑफ एनएचएआई और REC only from only from land and building, therefore नहीं मिलेगा। अगर ये बॉन्ड्स ऑफ एनएचएआई नहीं होते, लेट्स से 54 EE के बॉन्ड्स भी होते, तो एक जजमेंट आई CIT वर्सेस रूबी ट्रेडिंग, उन्होंने बोला कि वो जो एग्जेम्पशंस हैं they are given from the transfer of capital asset. 46(2) is a deemed transfer. Low ji, the assessee will not be eligible for exemption as per judgment in this. यहां पर हम लिख लेते हैं 54 EE because 46(2) is a deemed transfer. अब ये बातें तुम्हारे नन्हे मुन्ने दिमागों को पता नहीं कितनी समझ में आएंगी, पर एक बार दोबारा से सिर्फ आपको ये याद रख रहा हूं, आप लोग इसको चाहे याद कर लो कि एक जजमेंट है जो कहती है कि जो एग्जेम्पशंस की बात हुई थी वहां ट्रांसफर होना जरूरी है। मैंने आपको बताया there are two deemed transfers, 45(1) A and 46(2), और अगर डीम्ड ट्रांसफर है तो सीआईटी वर्सेस रूबी ट्रेडिंग ने बोला कि उसमें से आपको Exemption नहीं मिलेगी। नाउ ये लेवल ऑफ क्वेश्चन फाइनल का लेवल है, पर दिमाग में एमसीक्यू में या ट्रू और फॉल्स में कहीं आ गया कि can an assessee claim exemptions from transfer under 46(2, तो आप बोलोगे no because it's a deemed transfer. बस इतना बहुत है मेरे लिए, आपके लिए, ठीक है। और बाकी इलस्ट्रेशंस करो, so we finish this topic.